जिसका तुम्हें था इंतजार। यस गाइस, फाइनली वो घड़ी आ गई है और हम आपके सामने लेकर आए बिल्कुल पहला सेशन MBA foundation batch का। तो यस गाइस, जैसे कि हमने पूरे MBA wallah टीम ने आपसे प्रॉमिस किया था कि हर एक सब्जेक्ट जो कि कैट के लिए, एमबीए के लिए इंपॉर्टेंट है, वो आपको स्क्रैच से, बेसिक से पढ़ाएंगे। जिसमें भी आप डरे हो, लाइक LRDI, quant, VARC, सब आपको बेसिक से अगर हम उठाएंगे ना गाइस, आपका डर भग जाएगा और डेफिनेटली आपका इंटरेस्ट क्रिएट होगा, ये गारंटी हमारी। तो फाइनली हम लेकर आए हैं MBA foundation batch. How is the जोश गाइस? आ ही होगा, मेरे को पता है, बस बोल दो एक बार कमेंट में, है ना। सो यस गाइस, मेरा नाम Vineet Kankre, I am your quant teacher at this wonderful channel MBA Wallah by PW। तो दोस्तों, जैसे बीच में हमने एक पोल किया था कि भाई आप सबसे ज्यादा कौन से सब्जेक्ट से डरे हो कैट में, तो आपने मेजॉरिटी स्टूडेंट ने वोट किया था quant, और इसलिए हम पहला ही सेशन फाउंडेशन बैच में लेकर आए हैं quant का, और वो भी जिस टॉपिक के साथ हम अभी आ रहे हैं उस टॉपिक का नाम है ratio proportion. तो यस गाइस, जैसे कि आपको मालूम है quant में कई सारे टॉपिक है, लेकिन अपने आप में ratio, परसेंटेज, एवरेजेस, ये ऐसे टॉपिक है जो खुद भी डायरेक्ट वैरायटी रखते हैं और थ्रू आउट the quant आपको हर जगह काम आते हैं। इनफैक्ट quant ही क्यों, डीआई में भी, डेटा इंटरप्रिटेशन में भी भर भर के काम आएंगे दोस्तों। तो यस, इसी से हम शुरुआत करते हैं। क्या है इसका बेसिक, कैसे ये प्रैक्टिकल बेस्ड क्वेश्चन में यूज होंगे, और सिर्फ इतना ही नहीं, फाउंडेशन के साथ साथ एंड में हम आपको वो वैरायटी भी दिखाएंगे जो लिटरली आ चुकी है कैट में और ओमेट में। ठीक है, मतलब सिर्फ ऐसा नहीं कि सर फाउंडेशन करके हो जाएगा, फाउंडेशन के बेसिस पे कितना कुछ होगा, क्या क्या होगा, देख लेना दोस्तों। तो शुरुआत करते हैं गाइस ratio proportion से। तो आज हम क्या देखने वाले हैं, तो थोड़ा सा basic about ratio proportion. Of course foundation batch है तो क्या होता है ratio proportion, उसके टाइप्स। सर टाइप्स पे डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं, भले ही ना आए, लेकिन स्क्रैच से इंटरेस्ट क्रिएट करेंगे यार। ठीक है, फिर हम देखेंगे एक्चुअल उसका एप्लीकेशन कैसे होता है वर्ड बेस्ड क्वेश्चन में। और जैसे कि मैंने कहा, जिनका फाउंडेशन क्लियर है, स्ट्रांग है, उन्होंने भी रुकना है, उन्होंने भी ये वीडियो देखना है, क्योंकि एंड में हम कंपलसरी करवाने वाले हैं important practice question. Important practice questions हम कराएंगे गाइज एंड में, ठीक है, जो कि डायरेक्ट वैरायटी है कैट और ओमेट की। तो बने रहो दोस्तों, बने रहो। तो यस, ratio क्या होता है, ratio ज्यादा बोलने की जरूरत नहीं है, बट बोलूंगा क्योंकि भाई बेसिक है। ए बाई बी, ठीक है, या फिर ए इज टू बी, ये होता है किसी भी ratio का रिप्रेजेंटेशन। ठीक है, ए को हम न्यूमरेटर, बी को हम डिनोमिनेटर बोलते हैं, लेकिन साइंटिफिक टर्मिनोलॉजी के हिसाब से A is called as antecedent. क्या बोला जाता है उसको? Antecedent, and B is called as consequent.
बस पता रहे आपको। फॉर एग्जाम्पल अगर किसी क्वेश्चन में फाइंड Ratio ना बोलते हुए find consequent of the ratio बोल दिया तो आपको मालूम चाहिए कॉन्सिक्वेंट मतलब कोई टेंशन नहीं है भाई, कॉन्सिक्वेंट मतलब डिनोमिनेटर, उस Ratio का जो भी फाइनल आंसर है। फॉर एग्जाम्पल हमारा आंसर टू इज टू फाइव आया है तो जो डिनोमिनेटर है वो कॉन्सिक्वेंट है। इधर ऑप्शन में फाइव दिखा, टिक कर दो, अगर कॉन्सिक्वेंट पूछा है सिर्फ तो। एंटीसीडेंट यानी न्यूमरेटर, ठीक है। फिर उसके बाद डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स क्या होते हैं भाई Ratio के, तो Ratio के डिफरेंट डिफरेंट टाइप होते हैं। सबसे पहले तो डुप्लीकेट, रेयरली यूज होगा गाइज, लेकिन आपको पता चाहिए। डुप्लीकेट मतलब पता है क्या है, अगर कोई भी Ratio दिया है और उसका डुप्लीकेट Ratio बोल दिया है तो सिंपल उसका स्क्वायर ले लो, दैट्स इट। जैसे टू इज टू फाइव का डुप्लीकेट Ratio क्या होगा, फोर इज टू ट्वेंटी फाइव, है ना, बस स्क्वायर ले लेना है टू का फाइव का। सेकंड आता है सब डुप्लीकेट। सब डुप्लीकेट मतलब क्या होता है, स्क्वायर रूट, जो हमने स्क्वायर लिया वो डुप्लीकेट था, अब हम अगर स्क्वायर रूट ले लेंगे ए का बी का तो वो सब डुप्लीकेट होगा। उसी के साथ ट्रिप्लिकेट, ट्रिप्लिकेट मतलब क्या होता है, क्यूब, यानी A cube upon B cube. तो अब आप समझ ही गए होंगे लास्ट टाइप सब ट्रिप्लिकेट मतलब क्या होगा, क्यूब रूट, ठीक है। तो सब ट्रिप्लिकेट यानी क्या होगा guys, cube root of A and cube root of B. तो ये है डुप्लीकेट ट्रिप्लिकेट यानी square square root, sub duplicate sub triplicate, cube cube root, antecedent, consequent, ये सब टर्मिनोलॉजी आपको पता होना जरूरी है, ठीक है। नाउ कंपाउंडेड Ratio, अब ये मैंने कहा इस पर डायरेक्ट क्वेश्चन कभी नहीं आएगा, लेकिन आपको कब कैसे किस फॉर्म में वो क्वेश्चन में यूज कर ली, यू नेवर नो, ठीक है। तो पता रहना कोई भी हार्मफुल नहीं है, ठीक है, उसका फायदा ही होगा, नुकसान बिल्कुल नहीं है। तो इसके साइड इफेक्ट कुछ भी नहीं गाइस एक्स्ट्रा नॉलेज के। तो यस, एक चीज होती है कंपाउंडेड Ratio. यार ये कंपाउंडेड Ratio क्या है सर? कंपाउंड इंटरेस्ट सुना है, कंपाउंडेड Ratio क्या है? तो जब भी आपको मल्टीपल रेशियोज दिए जाएंगे ना और आपको बोला जाएगा find compounded ratio of all these multiple ratios, तो फिर देखो फॉर एग्जांपल अगर आपको एक Ratio दे दिया ए इज टू बी, दूसरा सी इज टू डी, डी, तीसरा ई इज टू एफ, और इन तीनों Ratio का आपको क्वेश्चन ने कंपाउंडेड Ratio बोला है, तो भाई कुछ नहीं, जितने भी Ratio का कंपाउंडेड Ratio बोला है सिंपली इनका मल्टीप्लिकेशन ले डालो, ठीक है, खत्म। जितने भी Ratio का बोला है उसका क्या ले लो, मल्टीप्लिकेशन। तो जो भी फाइनल, एक फाइनल आंसर भी क्या बनेगा एक Ratio के फॉर्म में, वो कहलाएगा कंपाउंडेड Ratio, दैट्स इट, ठीक है। सो यस, इन बातों पे बस एक नॉलेज आपको देना था, टाइप्स एक बेसिक वो मैंने बताया। अब आते हैं उन चीज़ों पे जिस पे क्वेश्चन में हम बहुत बड़े लेवल पे यूज करने वाले हैं। तो यस गाइज, सबसे पहले तो याद रखो किसी भी Ratio को for the sake of solution हम किसी सेम कांस्टेंट से मल्टीप्लाई या डिवाइड कर सकते हैं। यस, कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल एक Ratio आपको दे दिया है ए इज टू बी और आपको लग रहा है कि आपको न्यूमरेटर को भी फोर से और डिनोमिनेटर को भी फोर से मल्टीप्लाई करने की जरूरत पड़ रही है। क्यों पड़ेगी वो आपको आगे समझेगा।
है ना, आगे समझेगा, बने रहो। तो four A by four B क्या लिख सकता हूं मैं, instead of A is to B क्या four A by four B लिख सकता हूं? बिल्कुल लिख सकते हो गाइस, बिंदास लिख सकते हो। या फिर आपको इसी Ratio को टू टू से डिवाइड करने की जरूरत पड़ रही है, ए को भी और बी को भी, क्या कर सकते हो? बिल्कुल कर सकते हो। किसी भी सेम Ratio को, किसी भी Ratio को आप सेम कांस्टेंट से मल्टीप्लाई या डिवाइड कर सकते हो, लेकिन सेम कांस्टेंट से, और दोनों को, हाँ, सिर्फ ऊपर किया नीचे नहीं, वो नहीं चलेगा। तो न्यूमरेटर डिनोमिनेटर एंटीसीडेंट कॉन्सिक्वेंट दोनों को करना है सेम कांस्टेंट से, मल्टीप्लाई या डिवीजन चॉलबे, लेकिन अगर आप एडिशन सब्ट्रैक्शन सोचते होगे तो नहीं चॉलबे, ठीक है, बिल्कुल नहीं चलेगी। फॉर एग्जाम्पल देख लो यार, अगर Ratio टेन बाई सिक्सटी है, मुझे लग रहा है कि इसको मैं टू टू से मल्टीप्लाई कर लूँ, कितना हुआ ten into two twenty, sixty into two one twenty. या फिर मुझे लग रहा है डिवाइड बाय फाइव करूँ, ten divide by five two, sixty divide by five twelve. क्या ये तीनों Ratio सेम है गाइस? ओरिजिनल Ratio था टेन बाई सिक्सटी, दोनों को टू टू से मल्टीप्लाई किया, दोनों को फाइव फाइव से डिवाइड किया, क्या सेम है? चेक कर लो, देखो जीरो जीरो गया, ये कितना मिला हमें वन बाई सिक्स। यहाँ पर भी टू बाई ट्वेल्व, अगर मैं टू टू से डिवाइड कर लूँ कितना मिला one by six, zero zero कटा, अगेन टू बाई ट्वेल्व कितना होता है वन बाई सिक्स, खत्म। दूध का दूध पानी का पानी, समझ गया ना? किसी भी Ratio को हम सेम कांस्टेंट से मल्टीप्लाई या डिवाइड कर सकते हैं। एकदम बेसिक से बता रहा हूँ यार, बहुत सौ को पता होगा, बने रहो, आपके लिए वैरायटी आ रही है, क्वेश्चंस आ रहे हैं, जिनको नहीं पता नोट डाउन कर लो। तो सर क्या हम इसी Ratio को टेन बाई सिक्सटी किसी सेम कांस्टेंट से ऐड या सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं? मान लो अगर मैं इसमें टू टू ऐड करना चाहूँ तो ten plus two twelve, sixty plus two sixty two, क्या ये भी वन बाई सिक्स है? नो। या टू टू अगर मैं सब्ट्रैक्ट कर लूँ एट बाई फिफ्टी एट, क्या ये भी वन बाई सिक्स है? नो। तो thumb rule of the topic सुनो guys, for the sake of solution, आगे आने वाले किसी भी सिचुएशन पे कोई भी Ratio को आप मल्टीप्लाई कर सकते हो किसी सेम कांस्टेंट से, डिवाइड कर सकते हो किसी सेम कांस्टेंट से, बिंदास कर सकते हो, कोई रोकेगा नहीं, कोई टोकेगा नहीं। लेकिन एडिशन या सब्ट्रैक्शन किसी भी कांस्टेंट से नहीं कर सकते, ठीक है। चलो गाइस नाउ और एक चीज समझो, अगर आपको दो तीन Ratio दे दिए है, मान लो ए बाई बी दिया है, बी इज टू सी दिया है, ए इज टू बी दे दिया, बी इज टू सी दे दिया, लेकिन क्वेश्चन चाहता है इन दोनों Ratio को सेम प्लेटफॉर्म पे लाने का, यानी क्वेश्चन चाहता है A is to B is to C निकालना, समझ रहे हो? ए इज टू बी दे दिया, बी इज टू सी दे दिया, लेकिन चाहता है A is to B is to C निकालना। कैसे निकालोगे? सिंपल है गाइस, मान लो ये दे दिया है टू इज टू थ्री, ये दे दिया है फाइव इज टू सेवन। एक तो थोड़ा कन्वेंशनल मेथड आपको बताता हूँ, बाद में फिर ट्रिक बताऊंगा। कन्वेंशनल मेथड तो क्या है यार, ए बी सी को अगर मुझे सेम प्लेटफॉर्म पे लाना है तो सबसे इंपॉर्टेंट रोल कौन प्ले करेगा? बी।
Because B is the mutual friend. B A के साथ भी जुड़ा हुआ है, बी सी के साथ भी जुड़ा है, तो ए सी को भी कौन दोस्त करवाएगा, दोस्ती करवाएगा, बी ही करवाएगा ना। तो यस, बी के साथ खेलो। अब यहाँ बी कौन है, थ्री, यहाँ बी कौन है, फाइव। तो गाइस इस पूरे Ratio को अगर मुझे बी को सेम, जब तक मैं बी को सेम नहीं करूंगा मैं सेम प्लेटफॉर्म पे नहीं ला पाऊंगा। तो बी को, यानी बी एक जगह है थ्री, एक जगह है फाइव। अब इनका कॉमन मल्टीपल कौन है, फिफ्टीन। थ्री और फाइव इनका कॉमन मल्टीपल दोनों के टेबल में पहला नंबर कौन सा आता है, फिफ्टीन। गाइज वापिस मैं इस बात पे आऊंगा, पहले एक इंपॉर्टेंट, इसको आप रूल बोलो, कंडीशन बोलो, कुछ भी बोलो, लेकिन अगर quant में मास्टरी करना है ना, तो जैसे जीने के लिए रोटी कपड़ा मकान इंपॉर्टेंट है, मैं कई बार ये बात बोलता हूँ, आगे पिछले भी वीडियो में कुछ बोला होगा, उसी तरह quant के लिए इंपॉर्टेंट है भाई टेबल्स। हाँ, मैं हर चीज़ बेस से पढ़ाऊंगा, लेकिन टेबल आपको याद रखने पड़ेंगे कम से कम वन टू थर्टी तक। मैं नहीं बोलूँगा थर्टी वन थर्टी टू का याद करो, लेकिन वन से थर्टी तक याद रखना ज़रूरी है। अगर ट्वेल्व का रहा होगा, आज से थर्टीन का स्टार्ट करो, है ना। ताली दोनों हाथ से बजेगी गाइस, लेकिन जोरदार अगर बजानी है तो उतनी मेहनत आपको करना होगा। तो टेबल्स सबसे प्रायोरिटी पे, उसके बाद square square root at least thirty तक, ये भी थर्टी तक याद होना जरूरी है, and cube cube root at least fifteen तक, पंद्रह तक। इसके ऊपर आप जितना करो बहुत बढ़िया, लेकिन one to thirty table, one to thirty square square root and one to fifteen cube cube root, ये टारगेट बना लो, ठीक है। चलो आते हैं। तो यस, थ्री और फाइव, अगर आपको टेबल याद होगा तो आपको मालूम है कि फाइव के टेबल में और थ्री के टेबल में पहला वो नंबर कौन सा, फिफ्टीन, तो बस फिफ्टीन कर दो। अब इसको यहाँ थ्री को अगर फिफ्टीन करना है तो पूरे Ratio को हम फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे, और अब आपको तो समझ गया होगा हम किसी भी Ratio को सेम कांस्टेंट से मल्टीप्लाई कर सकते हैं। तो यस गाइज, इस पूरे Ratio को सिर्फ थ्री को नहीं करना है, पूरे Ratio को करना है। हालांकि हमें सिर्फ थ्री को फिफ्टीन करना है, लेकिन उसके साथ में टू को करना ही पड़ेगा, वही वैल्यू एज इट इज रहेगी। तो इस पूरे Ratio को हम फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे, देखो ये फिफ्टीन हो गया, और इस पूरे Ratio को थ्री से करेंगे, ये भी थ्री इंटू फाइव फिफ्टीन हो जाएगा। तो ये एंटायर Ratio इंटू फाइव कितना हुआ, टेन इज टू फिफ्टीन। ये एंटायर Ratio इंटू थ्री कितना हुआ, फिफ्टीन इज टू ट्वेंटी सेवन हो गया, फिफ्टीन इंटू ट्वेंटी वन, ठीक है। सो यस गाइज, जो चीज़ आपको चाहिए थी वो मिल गई है। आपको चाहिए था बी को सेम करना, तो एक जगह थ्री था, एक जगह फाइव था, इक्वल नहीं था। आपने क्या किया, जिधर थ्री था फाइव से मल्टीप्लाई किया, जिधर फाइव था थ्री से मल्टीप्लाई किया, इसकी टोपी उसके सर, है ना, मल्टीपल दोनों का सेम फिफ्टीन है, फिफ्टीन कर दिया। और उस चक्कर में अब देखो जब बी फिफ्टीन होता है तो ए कितना होता है, टेन, और जब बी फिफ्टीन होता है तो सी कितना होता है, ट्वेंटी वन। तो गाइज ये बन गया इन तीनों का कॉमन प्लेटफॉर्म।
मतलब जब ए टेन होता है तो आप क्या बोलोगे, सी ट्वेंटी वन होता है। ए और सी क्या हो गए, सेम प्लेटफॉर्म पे आ गए जो इसके पहले नहीं थे। तो यस गाइस, किसी भी Ratio को अगर हमें सेम करना है तो जो म्यूचुअल फ्रेंड है उसके साथ खेलो। लेकिन मैं अब इससे भी बेहतरीन टेक्निक बताता हूँ। मान लो अगर A is to B two is to three है और बी इज टू सी कितना था, फाइव इज टू सेवन। तो अब देखो अगर आपको A is to B is to C निकालना है तो सबसे पहले तो ए के और बी के नीचे बराबर उसकी वैल्यू लिखो, बी और सी के नीचे वापस बी के नीचे फाइव आएगा, सेवन। और गाइज अब आपको क्या करना है, अगेन बी के एलिमेंट को क्या करना है, मिरर इमेज। यहाँ बी थ्री है, बिल्कुल उसके सामने जगह है थ्री लिख दो। यहाँ बी फाइव है, बिल्कुल इसके लेफ्ट में जगह है फाइव लिख दो। और क्या कर लो, इन दोनों का, इन दोनों का और इन दोनों का मल्टीप्लीकेशन ले डालो, टेन फिफ्टीन ट्वेंटी वन। मुझे बताओ गाइज यही आंसर आया था ना? इसके पहले जब मैंने आपको कन्वेंशनल अप्रोच बताया था, बी को सेम करने वाला अप्रोच, वो भी तो यही आंसर दे रहा था। इतना ना करते हुए ये ट्रिक ध्यान में रखो, बराबर जो सेम है उसको हमने बीच में रखा, बी के इधर जगह थी एज इट इज थ्री को कॉपी किया, इधर फाइव को कॉपी किया, खेल खत्म। अब ऐसे चाहे जितने वैल्यू अलग अलग होने तो मान लो ये फोर इज टू सेवन है और ये एट इज टू थ्री है। अगेन क्या करोगे, अगर आपको A is to B is to C निकालना है, छोटी छोटी बातें लेकिन एक्चुअल क्वेश्चन में काम आएगी, ध्यान देना। तो four is to seven, B is to C क्या है, eight is to three. Guys इधर सेवन कॉपी, इधर eight copy, multiplication thirty two, multiplication fifty six और multiplication twenty one. This is the ratio. ये है वो Ratio जिसमें एबीसी खेल रहे हैं। क्लियर है गाइस? तो इतनी बातें समझो। अब बढ़ते हम आगे क्वेश्चन की ओर। सो देख लो अब छोटे छोटे क्वेश्चन। अब ये आपको दे दिया है two times of A is equal to three times of B is equal to four times of C, find A is to B is to C. Majority student क्या निकाल लेते हैं, सर कितना इजी है, A is to B is to C निकालना है तो two is to three is to four आ गया, गए भाई गए। और ऑप्शन देखो कितना चालाक है, जानबूझकर उसने two is to three is to four दे रखा है। नहीं है ये, गलती से भी आंसर मत ले लेना, क्योंकि अगर आप इसको ए बी ओ और सी के जगह रखना चाहते हो two is to three is to four को, तो मन ही मन एक बार रख के देख लो। अगर मैं ए के जगह टू रखूँ ये फोर हो जाएगा, टू इंटू टू। बी के जगह थ्री रखूँ तो थ्री इंटू थ्री नाइन हो जाएगा, और सी के जगह फोर सिक्सटीन हो जाएगा। भाई ये कहाँ से इक्वल हुए यार, हमारे ज़माने में तो नहीं होते थे। अब ये कोई नया सिलेबस आया क्या जिसमें फोर नाइन सिक्सटीन सेम होते हैं? बिल्कुल नहीं गाइस। मतलब हमने क्या कर दिया, ब्लंडर मिस्टेक। तो यस, ऐसे क्वेश्चन में क्या करोगे, देखो उसने टू टाइम्स ऑफ ए, एक तो आप ऑप्शन से जा सकते हो, लेकिन यार देखो मैं आपको बेसिक से समझा रहा हूँ, इसलिए विथ ऑप्शन फिलहाल हम नहीं जाएंगे, ठीक है, विथ ऑप्शन फिलहाल हम नहीं जाएंगे, मैं आपको हर चीज़ कंसेप्चुअली समझाऊंगा। तो यस, जब क्वेश्चन ने तीनों को इक्वल बोल दिया, बट इक्वल टू व्हाट नहीं बोला है, अजम्पशन बहुत हेल्प करता है पूरे quant में अजम्पशन अप्रोच। देखोगे आप आगे जैसे जैसे हेवी हेवी टॉपिक्स आएंगे ना, उसमें भी अजम्पशन अप्रोच इतना हलवा बना देगा ना टॉपिक को। तो यस, बने रहो। Two A is equal to three B is equal to four C is equal to what नहीं दिया, मैं मान लेता हूँ ट्वेल्व। अब मानने के लिए हम वन टू एक्स टेन हंड्रेड कुछ भी मान सकते हैं, लेकिन मैंने ट्वेल्व ही क्यों लिया? क्योंकि guys again twelve is the common multiple of two three and four. Twelve ऐसा नंबर है जो टू से भी डिवाइड होता है, थ्री से भी होता है, फोर से भी होता है। तो देखो क्वेश्चन ने इन तीनों को इक्वल बोला था, मैंने इक्वल टू ट्वेल्व मान लिया, मतलब टू ए भी कितना हुआ ट्वेल्व। तो अगर टू ए ट्वेल्व हुआ तो टू उधर जाके डिवाइड हो गया, ए कितना मिला सिक्स। अगेन थ्री बी भी कितना हुआ ट्वेल्व, तो बी कितना मिला twelve divide by three four, and four C भी कितना हुआ ट्वेल्व, तो फोर उधर डिवाइड हो गया थ्री। तो A is to B is to C क्या मिला गाइज? ए मिला सिक्स, बी मिला फोर, सी मिला three, option C is the answer. ऐसे करना था, ठीक है। तो देखो गाइज बढ़ते अगले क्वेश्चन पे। अब डिक्टो यहाँ पर भी क्या बोला है, यहाँ पर भी आपको बोल दिया है एक्स बाई टू ये इक्वल है वाई बाई थ्री से, इक्वल है जेड बाई सेवन से, और आपको क्या निकालने बोला है two x minus five y. अच्छा यहाँ पे प्लस है दोस्तों, ये two x minus five y है, दैट इज टाइपिंग एरर, ये प्लस फोर जेड है is equal to two y, ठीक है। तो यहाँ प्लस कर लो, तो ये प्लस है, प्लस फोर जेड। तो यस, आपको ये बिल्कुल पिछले क्वेश्चन की तरह आपको ये तीन इक्वालिटी दे दी थी। आपने ट्वेल्व इसलिए लिया था क्योंकि आपको पता था ए निकालने के लिए टू से डिवाइड करना है, बी के लिए थ्री से डिवाइड करना है, इसलिए ऐसी वैल्यू ली जो टू थ्री फोर से डिवाइड हो रही है। लेकिन इस वाले क्वेश्चन में गाइज एक्स निकालने के लिए आपको टू उधर मल्टीप्लाई करना होगा, जो भी वैल्यू लोगे उसको। अगेन वाई के लिए थ्री से मल्टीप्लाई करना होगा, जेड के लिए सेवन से मल्टीप्लाई। तो ऐसी कोई भी वैल्यू ले लो यार, मैं तो वन ले लेता हूँ, नॉट नेसेसरी आप भी वन लो, आप टू लेके करो गाइज, आप टेन लेके करो, फिर भी आपका मेरा फाइनल आंसर सेम आएगा, गारंटी, ठीक है। तो मैंने वन ले लिया, तो एक्स क्या हुआ टू उधर मल्टीप्लाई हो गया, इधर डिवाइड कर रहा है तो, तो एक्स मिला टू, वाई क्या हुआ थ्री इंटू वन, और जेड क्या हुआ सेवन इंटू वन, और बस यहाँ पे वैल्यू रख दो, तो two into x minus five into y, और मैंने कहा यहाँ प्लस है तो फोर इंटू सेवन, बस इसको सॉल्व कर लो, एंड टू इंटू वाई यानी टू इंटू थ्री सिक्स, तो four minus fifteen plus twenty eight, तो दोनों एडिशन कितना हुआ डिवाइड बाय सिक्स, <clears throat> तो फोर एंड ट्वेंटी एट दोनों प्लस है, तो थर्टी टू माइनस फिफ्टीन, तो seventeen upon six is the answer guys, option D, ठीक है, seventeen upon six is the answer. अब देखो थोड़ा सा वर्ड बेस्ड क्वेश्चन पे मारा है, है ना, ध्यान दो। P Q R are three cities, the ratio of average temperature between P and Q, कोई टेंशन नहीं, P और Q का एवरेज टेम्परेचर इलेवन इज टू ट्वेल्व दे दिया है, and P and R, P और R का एवरेज टेम्परेचर नाइन इज टू एट दे दिया है। Find the ratio between average temperature of Q R.
पी क्यू का दे दिया, पी आर का दे दिया, क्यू आर का पूछा। तो गाइज यही तो चीज़ मैंने आपको इंट्रोडक्शन में बताई कि आप इन दोनों को कॉमन प्लेटफॉर्म पे ला सकते हो। दोनों में कॉमन कौन है? पी पी। गाइज इसको मैं ऐसा लिख दूं Q is to P is to R generally, हालांकि आप P is to Q is to R भी लिख सकते हो, लेकिन जो मैंने ट्रिक आपको बताई उसमें हम क्या करते हैं, जो कॉमन होता है उसको बीच में लिखते हैं, मतलब ईजी हो जाता है ना, कॉपी पेस्ट है ना। तो यहाँ पे कॉमन कौन है? पी, तो पी को बीच में ले लिया। Now Q is to P क्या है? अगर P is to Q eleven by twelve है तो Q is to P क्या हो जाएगा? Inverse, inverse reciprocal twelve by eleven, Q के जगह ट्वेल्व, P के जगह eleven. Now P is to R, P के नीचे नाइन, आर के नीचे एट, बस कॉपी पेस्ट, इधर इलेवन इधर नाइन, ये मल्टीप्लीकेशन वन जीरो एट, ये मल्टीप्लीकेशन नाइन्टी नाइन, हालांकि हमें P की जरूरत नहीं है, और ये मल्टीप्लीकेशन एटी एट, तो ये बन गया Ratio। आपको क्या पूछा था? Find average temperature of Q and R, तो ये बन गया Ratio, फोर फोर से डिवाइड कर लो गाइस, twenty seven is to twenty two, इसको फोर से डिवाइड किया ट्वेंटी सेवन, इसको फोर से डिवाइड किया ट्वेंटी टू, ऑप्शन बी। रोटी कपड़ा मकान, table square root cube cube root, है ना, प्रायोरिटी पे table, then square square root cube cube root, ये कर लोगे ना, सबसे इंपॉर्टेंट टेबल, तो ये डिवीजन और ये सब मल्टीप्लीकेशन मल्टीपल ढूंढना ये एकदम चुटकी में हो जाएगा प्रैक्टिस के साथ, करते रहोगे। सब फाउंडेशन बैच है तो यार दोनों हाथ से बजाएंगे ना ताली। Come on. Now rupees one two one zero were divided among ABC, so that again देखो इतना पैसा हमें बांटना है, किसमें? ए में, बी में, सी में, लेकिन किस Ratio में बांटना है ये आपको एक साथ में ना देते हुए टुकड़ों में दिया है, टुकड़ों में। देख लो ए इज टू बी दे दिया five is to four, B is to C nine is to ten. तो सबसे पहले एबीसी निकाल लो। अब एबीसी कैसे निकालेंगे? अरे भाई साहब सर ये हम पे छोड़ दो, है ना, अब तो यही कॉन्फिडेंस आ रहा होगा आपको। तो five is to four, B is to C कितना नाइन इज टू टेन, इधर फोर कॉपी, इधर नाइन कॉपी, ये हुआ इन दोनों का मल्टीप्लीकेशन, इन दोनों का मल्टीप्लीकेशन और इन दोनों का मल्टीप्लीकेशन, ठीक है। तो ये बना Ratio जिसमें हमें बांटना है कितना, रुपीज वन टू वन जीरो। अब इस क्वेश्चन से मैं आपको सिखाऊंगा कि Ratio एक्चुअल अमाउंट पे कैसे अप्लाई करते हैं, है ना। दो Ratio टुकड़ों में दिया है, उसको सेम एक प्लेटफॉर्म पे कैसे लाना है ये आप सीख चुके हो। अब ये क्वेश्चन से देखो हमें A is to B is to C में वन टू वन जीरो रुपीज का बंटवारा करना था। किस Ratio में? ए और बी को ये मिले, बी और सी को इस Ratio में मिले, लेकिन हमारे लिए टुकड़ों वाला Ratio कोई काम का नहीं, तो हमने उसको पहले एक कॉमन प्लेटफॉर्म में ले लिया, A is to B is to C, कैसे अपनी ट्रिक से, है ना। बी कॉमन था, फोर इधर कॉपी, नाइन इधर कॉपी, मल्टीप्लीकेशन। तो गाइज ये मिला वो Ratio जिसमें हमें ए बी सी को बांट देना है वन टू वन जीरो का बंटवारा। तो यार क्वेश्चन बोल रहा है how then C get, C को कितना मिला। तो यार सबसे पहले सी के ratio A is to B is to C में सी का पार्ट कितना है फाइनली फोर्टी है ना। अब इन ratio को भूल जाओ, इससे हमने एक कॉमन प्लेटफॉर्म बना दिया। अब इसको देखो, तो जब भी जिस पर भी आपको निकालना है गाइस, ratio अगर किसी अमाउंट पे अप्लाई करना है तो देखो पहले तो निकालना किसका है, जिसका भी निकालना है उसका पार्ट जो भी आया है ratio में वो न्यूमरेटर में लिखो, ठीक है। तो यार forty five is to thirty six is to forty, यार इतना फाउंडेशन बैच ही इसलिए फाउंडेशन से बता रहा हूँ, है ना। तो ध्यान दो, धीरे धीरे लेवल बढ़ेगी तो बाकी ने भी बने रहो जिनको ये बातें पता है। तो सी का कितना आया फोर्टी अपॉन सी निकालना था इसलिए सी का पार्ट लिया, वही बी निकालना होता तो बी का लेता, यहाँ ए निकालना होता तो ए का लेता। Upon total of the ratio, तो ratio का टोटल कितना है one twenty one, one twenty one into वो अमाउंट जिसमें बांटना है, तो बांटना कितना है भाई वन टू वन जीरो को बांटवारा करना है। तो guys this is the answer four hundred. One two one zero A B C में बांटना है, इन ratio में भूल जाओ, उससे हमने निकाल लिया ये ratio. तो how much C get, तो सी को कितना मिलेगा भाई C forty upon total of the ratio, हमेशा याद रखो इंटू अमाउंट जो बांटना है, तो C forty upon one twenty one into one two one zero. अगर बी निकालना होता तो क्या बदलता, सिर्फ न्यूमरेटर थर्टी सिक्स, बाकी टोटल ऑफ द ratio तो सेम ही रहता, जो अमाउंट बांटनी वो भी सेम रहती। ए निकालना होता तो भी न्यूमरेटर में फोर्टी फाइव आ जाता, दैट्स इट. दे पट्टे बड़े आगे। चलो इस बार सेवन एटी टू का बंटवारा करना है, कोई बात नहीं, लेकिन इस बार ratio देखो divided into three part proportional to this. एक अच्छी बात हुई है इस क्वेश्चन में, एक बुरी बात हुई है। अच्छी बात क्या हुई है कि कम से कम पिछले क्वेश्चन की तरह उसने हमें टुकड़ों में ratio नहीं दिया है ना। पिछले क्वेश्चन में क्या था, टुकड़ों में था, ए बी का अलग बी सी का अलग, हमने एक प्लेटफॉर्म बनाया था। इस बार एक चीज अच्छी कि तीनों पार्ट का ratio first second and third उसने एक ही इसमें दे दिया। लेकिन the thing is, problem is, पंगा इज, क्या पंगा है सर? पंगा क्या है गाइस, जो ratio उसने दिया है ना ये थोड़ा फ्रैक्शन फॉर्म में दिया है, मतलब कैलकुलेशन बढ़ाने वाला काम कर दिया उसने। लेकिन भाई हमारे पास भी हर एक चीज का प्रॉब्लम का इशू का सॉल्यूशन है यार। ये अगर फ्रैक्शन फॉर्म में जब भी ratio दिया होता है ना, आप उसको लीनियर कर सकते हो, क्योंकि लीनियर से आप फैमिलियर हो, लीनियर इजी लगता है। तो आप इसको अगर आपको निकालना है, क्या बोला है, फाइंड द फर्स्ट पार्ट, पहला पार्ट फ्रैक्शन में इनका टोटल, फिर पता है ना कैसे निकालते हैं, तीनों का टोटल लो और वो टोटल फिर से फ्रैक्शन का लेना एक कॉम्प्लिकेटेड टास्क है। तो सबसे पहले तो इस फ्रैक्शनल ratio को लीनियर करो। लीनियर करना मतलब क्या, डिनोमिनेटर को उड़ाना है। कैसे उड़ाओगे, तो सिंपल है भाई, जो भी डिनोमिनेटर है उसके कॉमन मल्टीपल से मल्टीप्लाई कर दो। ऐसे वैल्यू से मल्टीप्लाई कर दो जो टू थ्री फोर से डिवाइड होती है।
सर हम मल्टीप्लाई कर सकते हैं, यस, ये तो क्वेश्चन पूछना ही मत, क्योंकि थोड़ी देर पहले ही कहा मैंने मल्टीप्लीकेशन या डिवीजन आप किसी भी कांस्टेंट से कर सकते हो, एडिशन सब्ट्रैक्शन नहीं। तो यस गाइज अगेन 2 3 4 का कॉमन मल्टीपल 12, तो मैं 12 से मल्टीप्लाई कर देता हूँ दिस एंटायर ratio को। 12 से मल्टीप्लाई कर दिया तो ये हुआ 6, ये हुआ 4, ये हुआ 3। अब क्या बना, 6 into one six, four into two eight and three into three nine, चक दे फट्टे। अब ऊपर वाले ratio को बाय बाय, इस वाले ratio को देखना है। तो अब आपको 782 बंटवारा करना है। फर्स्ट पार्ट पूछा है तो पहले पार्ट अभी हमने सीखा कैसे निकालते हैं। फर्स्ट पार्ट का जो भी पार्ट है 6 upon total of the ratio 23 into वो अमाउंट जो बांटनी है 782, फिनिश। 23 से डिवाइड कर लो टेबल। अब आपको कमी महसूस होगी, काश टेबल याद होते, है ना। तो 23 का टेबल 23 थ्री ज़ार 69, 78 माइनस 69 9, 9 पे 2 कैरी किया 92, 23 फोर ज़ार 92 हो गया। सो 34 इंटू 6 204, 204 किधर है ऑप्शन डी, 204। देखो हर क्वेश्चन में कुछ ना कुछ सीख रहे हो आप। जब इक्वालिटी दी होती है अजम्पशन से जा सकते हो, एक चीज सीखी। जब टुकड़ों में ratio है कॉमन प्लेटफॉर्म पे ला सकते हो, दूसरी चीज सीखी। एक बार ratio कॉमन प्लेटफॉर्म पे आ गया तो बंटवारा कैसे करना है, तीसरी चीज सीखी। अब इस क्वेश्चन से सीखी कि जी फ्रैक्शनल ratio को लीनियर फॉर्म में लाना कितना सही होता है, कितना ईजी होता है। हर क्वेश्चन में कुछ ना कुछ सीख रहे हो, देख, ठीक है। अब ये मत सोचना फाउंडेशन है तो ऐसी थियरी बताएंगे आपको, सब चीज स्क्रैच से सिखाएंगे लेकिन प्रैक्टिकली, जिसमें आपका इंटरेस्ट भी बना रहे, ठीक है। Come on guys, yes. On his death bed, ओ हो हो, On his deathbed, Mr. Kalu called upon his three sons and told them to distribute all his assets worth rupees five lakh twenty-five thousand. Mr. Kalu जो कि अब बस निकलने में ही है, अपने तीनों बेटों को बुलाता है क्योंकि उसको उसके पूरे जो स्टेट है, जायदाद है, उसकी संपत्ति है, उसका बंटवारा करना है। कितने अमाउंट की है, 5,25,000, और किस ratio में करना है, ये लो भाई साहब, जिस ratio में करना है वो भी इस बार दे दिया है, सिंगल प्लेटफॉर्म पे दे दिया है, लेकिन अगेन फ्रैक्शन में दिया है, बट कोई टेंशन नहीं, कोई गल नहीं, आप अब एक्सपर्ट हो। तो 5,25,000 का बंटवारा करना है तीन बेटों में इस ratio में, तो आपको बोला है find the biggest share among the three portion. मतलब इन तीनों बेटों में से जो उसका लाडला बेटा है ना, उसको वो बिगेस्ट शेयर देगा, तो वो कितना दिया है ना, बिगेस्ट शेयर पूछा है। यार वैसे मैंने कहा है कि हम ऑप्शन से भी बहुत चीज़ें कर सकते हैं, वो मैं आपको समय के साथ सिखाऊंगा, लेकिन अभी हमें फोकस करना है कंसेप्ट बिल्डिंग पर, तो इसलिए कंसेप्ट से करेंगे। हालांकि ऑप्शन देख के ही क्लियर हो रहा है यार, 5,25,000 में वो अगर तीन ही बेटों में बांटना है, 5,25,000 अगर तीन ही बच्चों में बांटना है, उसमें भी बिगेस्ट शेयर निकालना है, तो 17,000 तो होगा नहीं, 10,000 तो होगा नहीं, 13,000 तो होगा नहीं, 2,45,000 ही आंसर होगा।
ऑप्शन इतने फेवर में है, लेकिन ज़रूरी थोड़ी कि हर बार ऑप्शन फेवर में हो। अगर हर ऑप्शन टू लाख के ऊपर होता तो तो फिर तो कंसेप्ट ही बचाता ना। तो कंसेप्ट पे फोकस करो। तो सबसे पहले तो हमने सीखा है फाइव लाख ट्वेंटी फाइव अगर बांटना है इस ratio में, पहले तो ratio को सही कर दो यार, ये ये ratio हमारे काम का नहीं। तो क्या करे, डिनोमिनेटर को क्या करे, उड़ाए। कैसे, तीनों का कॉमन मल्टीपल। अब यार यहाँ वैल्यूज बड़ी है, बट मैंने कहा है वन टू थर्टी तक टेबल याद होना ज़रूरी है। चलो थर्टी फाइव का याद नहीं, लेकिन फिफ्टीन और ट्वेंटी वन में कौन सा वो नंबर यार, कौन सा ऐसा नंबर है जो फिफ्टीन ट्वेंटी वन के टेबल में आता है, one zero five, fifteen seven jar, twenty one five jar. तो बस एक थॉट दो, क्या थर्टी फाइव के भी मल्टीपल में है वन जीरो फाइव, थर्टी फाइव का डबल सेवेंटी, हाँ तीसरा थर्टी फाइव उसमें ऐड कर लो तो वन जीरो फाइव मिलता है, यानी थर्टी फाइव का थ्री टाइम्स होता है वन जीरो फाइव। बात बन गई गाइस, पूरे ratio को वन जीरो फाइव से मल्टीप्लाई कर दो। और इसके बाद अब ये क्वेश्चन बिल्कुल पिछले क्वेश्चन की तरह इजी चिल्लर हलवा बन गया है। तो फिफ्टीन ने इसको डिवाइड किया सेवन, ट्वेंटी वन ने इसको डिवाइड किया फाइव एंड थर्टी फाइव ने इसको डिवाइड किया वन जीरो फाइव को थ्री। तो ये ratio क्या बना, seven is to five is to three. पूछा क्या है, लाडला बिगेस्ट शेयर। अब बच्चा भी बता देगा कि इन तीनों में बिगेस्ट शेयर कौन सा है गाइस, सेवन। तीनों में बिगेस्ट शेयर कौन सा है, सेवन, है ना। एक मतलब ये ratio आपको क्या बताता है, सात और पाँच बारह और तीन फिफ्टीन, कि अगर वो पंद्रह रुपीस का बंटवारा करता है तो पहले बेटे को सात रुपया देता है, दूसरे को पाँच, तीसरे को तीन। क्वेश्चन पूछ रहा है बिगेस्ट, तो बिगेस्ट क्या है, फर्स्ट वाला, तो उसका निकाल लो। कैसे निकालते हैं, जिसका भी निकालना है वो वैल्यू न्यूमरेटर में, टोटल डिनोमिनेटर में, into total amount. Again table, fifteen three jar forty five, बचा सेवन, सेवन पे फाइव कैरी किया सेवेंटी फाइव, फिफ्टीन फाइव जार सेवेंटी फाइव, तीन जीरो बोनस, तो सेवन इंटू थर्टी फाइव कर लो, two lakh forty five thousand आया बराबर answer. Seven into thirty five two forty five, तीन जीरो बोनस। इतना आसान है भाई साहब। आते हैं थोड़ा सा प्रपोर्शन की बात, ratio की बातें हमने की, उसके कुछ क्वेश्चन देखे, प्रपोर्शन की बातें करेंगे, उसके कुछ क्वेश्चन देखेंगे, और फिर भाई साहब वो क्वेश्चन फाउंडेशन के बेसिस पे वो क्वेश्चन भी करेंगे जो एक्चुअल वैरायटी है cat की, आ चुके हैं ओमेट में, बने रहो। तो प्रपोर्शन क्या होता है यार, प्रपोर्शन क्या होता है, ratio सीखना जरूरी है प्रपोर्शन के लिए। और अब प्रपोर्शन मतलब क्या, दो रेशियोज की इक्वालिटी। जब भी A by B C by D ये दो ratio अगर इक्वल है, then A B C D are said to be in proportion. Whenever A by B and C by D are equal, then A, B, C, D are said to be in proportion. For example, guys, अगर मैं बोल दूं three by six is equal to eight by sixteen, सही है? थ्री बाई सिक्स कितना होता है वन by two, eight by sixteen कितना होता है वन बाई टू। तो yes, three six eight sixteen are said to be in proportion.
ठीक है, तो प्रोपोर्शन मतलब और कुछ नहीं गाइस, दो Ratio की इक्वालिटी है। और जब भी दो Ratio इक्वल होते हैं तो आप क्या करते हो, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन। अब इसको हम बोलते हैं cross multiplication, but scientific terminology के हिसाब से ए और बी को बोला जाता है एक्सट्रीम्स। क्या बोला जाता है? एक्सट्रीम्स। और बी और सी को बोला जाता है मीन्स। ओ मीन, वो वाला मीन्स। ठीक है, तो A into D is equal to B into C. ठीक है, cross multiplication, product of extreme is equal to product of means. अब हमें उतना डेप्थ में नहीं जाना है, बस क्रॉस मल्टीप्लिकेशन ही याद रखो कि जब भी दो Ratio हम क्रॉस मल्टीप्लाई करते हैं वही करना है, और प्रोपोर्शन मतलब वही होता है दो Ratio की इक्वालिटी। और मान लो कभी कभी क्या होता है, ये बी और सी इक्वल हो जाता है, मतलब बी और सी इक्वल हो जाता है, तो मान लो ए बाई बी है और बी और सी अगर इक्वल है तो बी सी के जगह मैं वापस बी लिख सकता हूँ, क्योंकि बी और सी इक्वल है तो सी के जगह मैं बी लिख सकता हूँ, तो अपॉन सी लिख दिया। तो गाइज इसको क्या बोला जाता है, अपॉन, यहाँ सी लिख दो या डी लिख दो, इसको बोला जाता है कंटिन्यूअस प्रोपोर्शन। ये क्या था, A by B is equal to C by D, general proportion, normal proportion, regular proportion. लेकिन जैसे बी और सी इक्वल हो गए तो ये बी पे खत्म और अगला Ratio बी पे ही शुरू ना, क्योंकि सी से स्टार्ट होना था, बट सी और बी तो सेम ही है, मैंने बी लिख दिया, तो A by B is equal to B by D, इसको बोला जाता है कंटिन्यूअस प्रोपोर्शन। क्यों कंटिन्यूअस बोला जाता है आप समझ ही गए होंगे, क्योंकि कंटिन्यूटी क्या है, बरकरार है, बी पे खत्म बी पे शुरू, कंटिन्यूटी में है ना। बस टाइप बता रहा हूँ, ठीक है, ज़्यादा लोड ना लो, इस पर डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं आएंगे cat जैसी एग्जाम में, लेकिन जैसे Ratio के कुछ टाइप बताए आपको एक इंटरेस्ट के लिए, इसके भी बता रहा हूँ। तो दिस इज जनरल प्रोपोर्शन, ये कंटिन्यूअस प्रोपोर्शन है, ठीक है। तो इसमें भी क्या हो जाएगा, क्रॉस मल्टीप्लिकेशन वही B square is equal to A into D, बात वही है, करना क्रॉस मल्टीप्लाई ही है। कम ऑन गाइस, बिना किसी देरी के स्टार्ट करते हैं। If A is to B is equal to C is to D, अब ए इज टू बी क्या होता है, A by B, C is to D क्या होता है, सी बाई डी, और ये दोनों इक्वल है, मतलब ही क्या है, A B C D are in proportion. तो क्वेश्चन बोल रहा है then find the value of A square plus B square upon C square plus D square. Majority student पता है ऐसे क्वेश्चन देख के छोड़ देते हैं, उनको लगता है भाई कोई show that, prove that, theorem वगैरह डेरिवेशन कुछ करना होगा और फिर ये निकालना होगा। नहीं, थोड़ी देर पहले मैंने बताया था जॉन quant's की अजम्पशन अप्रोच। यार आपको क्वेश्चन ने ए बी सी डी को प्रोपोर्शन में है बोल दिया है, ए बाई बी और सी बाई डी इक्वल है बोल दिया। अब ए बी सी डी है कौन? कोई भी जनरल वैल्यूज है, ए वही कुछ भी ले लो, कुछ भी ले लो, बस मेक श्योर कि एक इक्वालिटी सेटिस्फाई हो। जैसे अगर मैं ए को टू लूं, बी को थ्री लूं, सी को फोर लूं, डी को सिक्स लूं, क्या चलेगा?
क्या ये इक्वालिटी सेटिस्फाई हो रही है? यस, क्योंकि फोर बाई सिक्स को भी अगर मैं टू टू से डिवाइड करूँ तो टू बाई थ्री ही है, मतलब ये इक्वालिटी बिल्कुल सही है। इधर भी टू बाई थ्री, इधर भी टू बाई थ्री, सिर्फ ए और बी के जगह मैंने क्या ले लिया, ए के जगह ले लिया टू, बी के जगह ले लिया थ्री, सी के जगह ले लिया फोर, डी के जगह ले लिया सिक्स। तो अब आप ए बी सी डी बोलो ही मत, अब जहां ए आ रहा है वहां टू बोलो, बी के जगह थ्री, सी के जगह फोर, डी के जगह सिक्स। तो क्वेश्चन ने अगर आपको ये निकालने बोला है तो ए स्क्वायर मतलब आप क्या बोलोगे, two square plus B square plus C square plus D square. Solve कर लो, four plus nine twenty four plus thirty six, ये कितना आया guys, four nine four square, oh four square is sixteen, my bad, four square is sixteen and six square is thirty six. तो ये हो गया थर्टीन और ये हो गया फिफ्टी टू। अगर थर्टीन ने फिफ्टी टू को डिवाइड कर दिया, आंसर क्या बना गाइस, वन बाय फोर। आंसर बना वन बाय फोर। तो बस one by four is the answer. कहाँ दिख रहा है, ऑप्शन ए तो गया, वन बाय टू दे रहा है। और बी सी डी ये सारे A B C D A B C D के फॉर्म में, कोई टेंशन नहीं। अब आपको ए बी सी डी की वैल्यू पता है, और गाइज अगेन बता रहा हूँ कि नॉट नेसेसरी मैंने ये एज्यूम किया इसलिए आप भी ये करो। आप अगर A B C D one by three is equal to मान लो टू बाई सिक्स करते तो भी चलता, तो आपका A one B three C two D six आता। आपका ये वैल्यू कुछ और भी आ सकता था, लेकिन फाइनल आंसर इसी से मैच होगा जिससे अब मेरा होने वाला है। Assumption approach, A B C D general term है, सिर्फ यहाँ नहीं, आगे जब जब ऐसे अननोन वेरिएबल के क्वेश्चन आते हैं ना, X Y Z P Q R A B C D, तो पहला थॉट उसको अजम्पशन से करने का दो, फर्स्ट थॉट मेजोरिटी केस में तो बन ही जाएगा, ठीक है। तो यस गाइस, तो यह वन बाई टू हमारा आंसर क्या आया, ए बी सी डी मैंने ये लिया है, आप इससे भी करके देख सकते हो, उसके हिसाब से आंसर वन बाय फोर आया, तो ये तो गया। चलो बी देख लेते हैं, ए के जगह टू, बी के जगह थ्री, सी फोर, ये सिक्स, तो ये कितना आया फाइव अपॉन टेन, तो फाइव बाय टेन कितना आया वन बाय टू, ये भी गया क्योंकि हमें क्या चाहिए वन बाय फोर। नाउ ए के जगह two minus three and four minus six, again ये कितना आया माइनस वन, अगेन ये कितना आया माइनस टू, माइनस माइनस कटा फिर भी वन बाई टू, ये भी गया, तो one by two one by two one by two गया। अब ये लास्ट बचा, इसी को आंसर होना है, वैसे तो चेक भी करने की जरूरत नहीं क्योंकि तीन कैंसिल हो चुकी है, फिर भी देख लो A two B three C four D six, तो ये कितना हुआ three into two six, six into four twenty four, yes six four ज़ार ट्वेंटी फोर, बराबर आया वन बाय फोर ऑप्शन डी से। तो इस क्वेश्चन से ये समझो गाइस कि हर टफ दिखने वाली चीज़ टफ नहीं होती अगर थॉट प्रोसेस सही है, अप्रोच सही है तो। तो ये हर चीज़ हम सिखाएंगे आपको, ऐसे क्वेश्चन में पहले क्या थॉट देना है, ठीक है, नहीं हुआ तो फिर क्या अल्टरनेटिव थॉट देना है, सब बताएंगे गाइस। तो जब ऐसे क्वेश्चन आ जाए, आपको उसने एक रिलेशन दे दिया है, आपने उस रिलेशन के बेसिस पे अपने एबीसीडी ले लिए जो इस इक्वालिटी को प्रोपोर्शन के रूल को सेटिस्फाई कर रहे हैं, और यहाँ पे वैल्यू रखी वन बाय फोर, जिससे मैच हुआ उस पर टिक कर दिया। Come on guys, next question.
आ जाओ। If the famous in the famous Bhojpur island there are four men for every three women. Guys अब तक जो क्वेश्चन आपको डायरेक्ट Ratio दे रहा था वो अभी शब्दों में दे रहा है, वर्ड्स में दे रहा है, ठीक है। In the famous Bhojpur island there are four men for every three women, यानी मेन और वीमेन का Ratio क्या दे दिया है, four men for every three women, यानी four is to three. Now five children for every three men, children और मेन का रिलेशन दे दिया, चिल्ड्रन कितने दिए हैं, five for every three men. तो जो आपको A is to B, B is to C देता था ना, वही उसने दिया है सिर्फ वर्ड्स में। मेन का वीमेन से एक Ratio दिया है, मेन का चिल्ड्रन से दिया है। अगेन दोनों में कॉमन कौन है, मेन, ठीक है। तो गाइस क्वेश्चन आपको बोल रहा है how many children are there, actual number of children पूछा है in the island if it has 531 women. अगर एक्चुअल नंबर ऑफ वीमेन 531 है तो एक्चुअल नंबर ऑफ चिल्ड्रन कितना। तो गाइस वीमेन देकर चिल्ड्रन पूछा है, बट हमारे पास क्या इन दोनों का रिलेशन है? वीमेन और चिल्ड्रन का रिलेशन है हमारे पास? नहीं है। हमारे पास वीमेन का मेन से, चिल्ड्रन का भी मेन से है, ठीक है। तो पहले तो वीमेन और चिल्ड्रन का रिलेशन बनाना होगा और उसमें हम एक्सपर्ट है। अब हम क्या करेंगे, इन दोनों को यूज करते हुए एक सेम प्लेटफॉर्म बनाएंगे मेन, वीमेन और चिल्ड्रन का। और उसके लिए सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर कौन है, मेन। वीमेन को यहाँ रख देता हूँ, चिल्ड्रन को यहाँ रख देता हूँ, जो दोनों में कॉमन है उसको बीच में रखा। Now men is to women है फोर इज टू थ्री, तो ये तो हमने क्या लिया है, वीमेन इज टू मेन, तो वीमेन थ्री इज टू फोर हो जाएगा। अब इसका reverse, and men is to children हमें लेने हैं, तो मेन कितना है थ्री और चिल्ड्रन के नीचे बराबर उसकी value five. Children men five is to three but men children three is to five, कोई टेंशन नहीं। अब इसके बाद क्या करना है आपको बहुत अच्छी से पता है, ये four copy three copy multiplication nine multiplication twelve multiplication twenty. But हमें मेन से मतलब नहीं, हमें मतलब है वीमेन और चिल्ड्रन से। तो यस, वीमेन और चिल्ड्रन का रिलेशन आ चुका है nine is to twenty. Guys women और चिल्ड्रन का रिलेशन क्या आया है, वीमेन का बना नाइन, चिल्ड्रन ट्वेंटी, तीनों के कॉमन प्लेटफॉर्म से, तो ये बन गया इनका Ratio. और गाइज उसमें हमें एक्चुअल नंबर ऑफ वीमेन पता है, तो एक्चुअल नंबर ऑफ वीमेन क्या रख दो यहाँ फाइव थर्टी वन अपॉन चिल्ड्रन, और चिल्ड्रन अब निकाल लो, क्या हो गया ये प्रोपोर्शन। दो Ratio दिए थे, दोनों से हमने एक प्लेटफॉर्म बनाया जिससे हमें वीमेन चिल्ड्रन का रिलेशन मिला नाइन इज टू ट्वेंटी, मतलब बीस बच्चों के पीछे नाइन वीमेन है। तो फाइव थर्टी वन वीमेन है तो बच्चे कितने, चिल्ड्रन कितने, बस वीमेन के जगह फाइव थर्टी वन लिखा, आप क्रॉस मल्टीप्लाई कर लो यार, nine C is equal to five thirty one into twenty. अभी नाइन इधर जाके क्या हो जाएगा, इधर से उठ के इधर डिवाइड कर लेगा, तो nine five ज़ार forty five, nine nine ज़ार fifty nine into two one one eight zero, fifty nine two ज़ार एक सौ अठारह और जीरो एक्स्ट्रा, तो चिल्ड्रन कितने मिले हमें वन वन एट जीरो। चमका गया, चमका गाइस।
एकदम धांसू तरीके से चमका होगा अब तक तो कमेंट कर देना, मतलब मेरे को भी पता चले आप देख रहे हो। चलो yes, two numbers are in the ratio. Again देखो दो नंबर है जिनका Ratio दे रखा है आपको थ्री इज टू फाइव। क्या Ratio है? Three is to five. If nine is subtracted from each, यार देखो दो Ratio दिया है थ्री इज टू फाइव और दोनों में से नाइन सब्ट्रैक्ट, बट हमें तो एक्चुअल नंबर पता ही नहीं है, हमें जो पता है वो उन दोनों नंबर का Ratio है। तो यार पता है ऐसे क्वेश्चन में एक नई चीज सीखो आप, दो वैल्यूज अननोन है लेकिन उनका कम से कम अगर आपको Ratio पता है तो आपको दो वेरिएबल लेने की जरूरत नहीं है, एक वेरिएबल से भी आप अजम्पशन कर सकते हो, है ना। मतलब दो वैल्यू के लिए आप एक एक्स ले लोगे एक वाई ले लोगे, नो नीड, क्योंकि यहाँ पे आपको दोनों का रिलेशन पता है Ratio के। तो एक वैल्यू को ले लो थ्री एक्स, दूसरे को ले लो फाइव एक्स। तो यस इस तरह से भी आप अजम्पशन कर सकते हो, एक कॉमन मल्टीपल चिपका दो। तो भाई ये दो नंबर क्या बने, थ्री एक्स फाइव एक्स। अब आपको ये दो नंबर यूज करना है आने वाले कंडीशन पे। तो दो नंबर थ्री इज टू फाइव के Ratio में थे, मैंने मान लिया पहला नंबर थ्री एक्स दूसरा फाइव एक्स। क्वेश्चन बोल रहा है if nine is subtracted from each, three x में से भी नाइन सब्ट्रैक्ट किया, फाइव एक्स में से भी नाइन सब्ट्रैक्ट किया, then the new numbers are in the ratio. तो ये जो नए नंबर बने गाइज, ओरिजिनल नंबर क्या थे, three x five x, nine nine subtract करने के बाद ये बने दो नए नंबर। क्वेश्चन बोल रहा है they are in the ratio twelve is to twenty three. क्या बना आप देख लो, ये भी एक Ratio ये भी एक Ratio, प्रोपोर्शन बन गया। तो दो number five is to three is to five, three x five x ले लिया, नाइन नाइन सब्ट्रैक्ट किया, तो ये दो नए नंबर नाइन सब्ट्रैक्ट होने के बाद नए नंबर मिलेंगे ना, तो वो बन गए twelve is to twenty three के Ratio में। खत्म। अब क्या कर लो, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन। ट्वेल्व इस पूरे ब्रैकेट को मल्टीप्लाई करेगा, twelve into five sixty x minus twelve into nine one zero eight, twenty three इस पूरे ब्रैकेट को, पूरे एंटायर इक्वेशन को, twenty three three jar sixty nine x, twenty three nine jar two zero seven हो गया। सिक्सटी एक्स इधर गया, sixty nine x minus sixty x nine x and minus two zero seven इधर आके प्लस हो जाएगा, तो माइनस टू जीरो सेवन प्लस हो गया, लेकिन ये माइनस वन जीरो एट तो है ही। तो गाइज नाइन्टी नाइन अगर आपको नाइन एक्स मिला तो एक्स कितना, नाइन ने नाइन्टी नाइन को डिवाइड किया, एक्स कितना मिल गया इलेवन। तो एक्स आपको अगर इलेवन मिल गया तो अब देख लो क्वेश्चन ने क्या पूछा है, आपका आंसर आ गया। ठीक है, नाइन ने नाइन्टी नाइन को डिवाइड किया, एक्स मिला इलेवन। क्वेश्चन क्या बोल रहा है, फाइंड द स्मॉलर नंबर। तो स्मॉलर नंबर निकाल सकते हो गाइस, थ्री इंटू इलेवन थर्टी थ्री, खत्म। बिगर नंबर पूछा होता तो फाइव एक्स, तो five into eleven fifty five. Total पूछा होता तो eight x, eight into eleven eighty eight. Difference पूछा होता तो टू एक्स यानी ट्वेंटी टू, खत्म। तो जब दो नंबर दिए Ratio के फॉर्म में तो आप एक सिंगल वेरिएबल से इस तरह अजम्पशन कर सकते हो। उसके बाद जो कंडीशन दी है यूज करी, प्रोपोर्शन बन गया, खेल खत्म। नेक्स्ट।
Same two number are in the ratio one is to two, तो एक नंबर बन गया वन एक्स, दूसरा नंबर बन गया two x. If seven is added, इस बार सेवन ऐड करने की बात कर रहे हैं गाइस, तो ये बन गया नया number. Then their ratio changes to three to five. तो original number one x two x थे, सेवन ऐड किया तो नया ratio क्या बन गया three to five, cross multiply करो एक्स निकल जाएगा। और इस बार क्वेश्चन ने ग्रेटर नंबर बोला है, तो जो पहला नंबर आपने वन एक्स लिया है, दूसरा टू एक्स लिया है, उसमें से जो ग्रेटर है वो निकाल लेना एक बार इस इक्वेशन से एक्स की वैल्यू मिलने पर। तो ट्राई करना, ये क्वेश्चन आपके लिए क्या मैंने बता तो दिया है कैसे करते हैं होमवर्क, ठीक है। इस क्वेश्चन को ट्राई करना और इस क्वेश्चन का आंसर कमेंट करना, सिंपल है। दो नंबर ratio एक्स के फॉर्म में एज्यूम कर लिया, one x two x, seven seven add किया, दो नए नंबर बन गए थ्री टू फाइव, है ना, थ्री टू फाइव ही दिया था, यस। क्रॉस मल्टीप्लाई करके ये फाइव पूरे इक्वेशन को, थ्री पूरे इक्वेशन को एक्स मिलेगा, एक्स की वैल्यू रख के बड़ा नंबर मिल जाएगा। कम ऑन गाइस, बहुत इजी। देखो कैसे इतने छोटे छोटे कंसेप्ट अब आपको प्रैक्टिकल बेस्ड क्वेश्चंस करवा रहे हैं। Now a mixture contain milk and water, तो मिल्क एंड वाटर है in the ratio five is to one. तो अगेन मैं मिल्क क्या मान लूंगा गाइस, फाइव एक्स, एंड वाटर मान लूंगा वन एक्स, क्योंकि मिल्क पहले बोला है फिर वाटर बोला है, तो ये मिल्क है ये वाटर है, एक्स के फॉर्म में ले लिया। Now on adding five litre of water, मतलब guys milk as it is है, जो का त्यो as it is, water five litre extra add हो रहा है, मतलब पहले वाटर कितना था वन एक्स, अब क्या हो रहा है on adding five litre of water सिर्फ वाटर ऐड हो रहा है। जैसे पिछले क्वेश्चन में दोनों में सेवन सेवन ऐड हो रहा था, उससे पहले दोनों में नाइन नाइन सब्ट्रैक्ट हो रहा था, लेकिन गाइस अब इस वाले क्वेश्चन में क्या हो रहा है, सिर्फ वाटर एक्स्ट्रा ऐड हो रहा है फाइव लीटर, यानी मिल्क क्या रहेगा फाइव एक्स, वाटर वन एक्स तो था ही प्लस फाइव, और उस वजह से तो on adding five litre of water the ratio of milk and water becomes five is to two. तो ये नया ratio क्या बना five is to two, what milk five x water one x plus five, नया ratio बन गया five is to two, cross multiply two into five ten x, five पूरे इक्वेशन को five into one five x plus twenty five, five into five, तो गाइज ये फाइव एक्स बना पच्चीस, तो एक्स कितना बना फाइव। तो क्वेश्चन क्या बोला है, find quantity of milk in the mixture. तो क्वांटिटी ऑफ मिल्क क्या हुआ, क्वांटिटी ऑफ मिल्क कितना था फाइव एक्स, एक्स की वैल्यू आ चुकी है फाइव, तो five into five twenty five is the answer. Quantity of milk in the mixture is what twenty five. बहुत बढ़िया गाइस। अब आते हैं हम उस चीज के लिए जिसका भी इंतजार आप कर रहे थे, और आप में से वो लोग खासकर जिनका फाउंडेशन क्लियर है वो सिर्फ उसी लिए वीडियो देख रहे थे कि कब वो क्वेश्चन आएंगे जिनको करके मजा आ जाए। और गाइस अब आप देखोगे वो एक्चुअल कैट ओमेट की वैरायटी जिस पर ये सारे बेसिक कंसेप्ट जो अभी हमने सीखे यूज करने वाले। कम ऑन आ जाओ। पहला question, Vinay got thrice as many marks in maths as in English. Vinay को, बात विनय की हो रही है, ठीक है, उसको तो पूरे क्वेश्चन का हीरो कौन है इस बार? विनय। तो Vinay got thrice as many marks in maths as in English. उसको मैथ्स में कितने मार्क मिले? थ्राइस एज इन इंग्लिश, यानी इंग्लिश में जितने मिले उससे थ्री टाइम्स मैथ्स में मिले। मतलब इसका मैथ्स तो बहुत ही अच्छा है। तो ये लाइन लाइन से जिसने चीजों को इक्वेशन में कन्वर्ट कर दिया वो जीत गया। विनय गॉट कितना? थ्राइस, थ्राइस यानी three times as many marks in maths as in English. तो मैथ्स में कितने मार्क मिले? थ्री टाइम्स ऑफ इंग्लिश लिख दिया हमने। तो गाइस इससे मैथ्स और इंग्लिश का Ratio क्या बना? थ्री इज टू वन। समझ रहे हो? ये इंग्लिश जो यहाँ मल्टीप्लाई कर रहा है उसको इधर ले लिया, डिवाइड कर लेगा, तो यहाँ पे तो थ्री है और जिसका कोई नहीं उसका डिनोमिनेटर हमेशा वन हम ले सकते हैं। अब थ्री का डिनोमिनेटर कोई नहीं तो हमने वन ले लिया, उससे वैल्यू बदली नहीं। तो मैथ्स और इंग्लिश का Ratio आपको मिल गया थ्री इज टू वन। नाउ आगे, the proportion of mark in maths and history, अगला प्रोपोर्शन किसका दिया है? मैथ्स और हिस्ट्री का, फोर इज टू थ्री। देख लो भाई, अगेन मैथ्स और इंग्लिश का Ratio दिया है, मैथ्स हिस्ट्री का दिया है, वही वैरायटी जो थोड़ी देर पहले आप डायरेक्ट कर रहे थे वो क्वेश्चन अब इस एंगल से दे रहा है। ठीक है, तो मैथ्स और इंग्लिश का Ratio आपको दे दिया कैसे, हालांकि उसने बोला मैथ्स में मिले हैं थ्री टाइम्स ऑफ इंग्लिश, तो मैथ्स अपॉन इंग्लिश थ्री इज टू वन। फिर मैथ्स और हिस्ट्री का प्रोपोर्शन डायरेक्ट दे दिया four is to three. If his total mark in maths, history and English is two fifty, तो गाइस टोटल दो सौ पचास है, मतलब इन तीनों का जो भी एक कॉमन प्लेटफॉर्म बनेगा ना Ratio का, मैथ्स इंग्लिश और हिस्ट्री का, वो किस पे अप्लाई करेंगे हम? दो सौ पचास पे, कि तीनों मिलाकर दो सौ पचास उसको मिले हैं। तो फाइंड मार्क्स इन इंग्लिश, तो इंग्लिश हमें निकालना है। कोई बात नहीं गाइस, पहले तो प्लेटफॉर्म सेम कर लो, प्लेटफॉर्म सेम कर लो, दोनों में कॉमन कौन है? मैथ्स मैथ्स। तो यहाँ मैथ्स अपॉन हिस्ट्री इंग्लिश कितना है? थ्री बाय वन। तो मैथ्स अपॉन इंग्लिश है, मुझे चाहिए इंग्लिश अपॉन मैथ्स, इंग्लिश पहले, तो इंग्लिश है वन इज टू थ्री, ठीक है, English is to maths one is to three. Now maths upon history, maths है फोर बराबर मैथ्स के नीचे फोर, हिस्ट्री है थ्री, खत्म गाइस। इधर थ्री कॉपी, इधर फोर कॉपी, पता है ना ट्रिक, तो इधर थ्री कॉपी, इधर फोर कॉपी, ये मल्टीप्लीकेशन फोर हुआ, ये ट्वेल्व हुआ, ये नाइन हुआ। इस Ratio में बांट दो। क्वेश्चन पूछ किसका रहा है? इंग्लिश का, तो आपको मालूम है जिसका भी निकालना है उसका पार्ट न्यूमरेटर में, total of the ratio twenty one plus four twenty five, denominator में इंटू टोटल मार्क टू फिफ्टी, खेल खत्म, आंसर इज फोर्टी। इंग्लिश में मिले उसको फोर्टी मार्क। बस उसी तरह अगर मैथ्स पूछा होता या हिस्ट्री पूछा होता वो भी आप निकाल ही सकते थे, क्योंकि आपके पास कॉमन Ratio है ही। ठीक है।
तो एकदम आसान है यार, बहुत इजी। चलो, an alloy is prepared by mixing three metals A B and C in the proportion three is to four is to seven. Guys अगर एक चीज अब मैं आपको बोलूं तो आप बिलीव नहीं करोगे, बट सर्च कर लेना तो यकीन हो जाएगा। ये क्वेश्चन cat 21 में आ चुका है। Ratio का क्वेश्चन गाइस, ratio का एकदम सिंपल वैरायटी cat 21 में आ चुका है। An alloy is prepared by mixing three metals A B C in the proportion three is to four is to seven by volume. तो तीन मेटल को मिक्स करके, ए बी सी ये तीन मेटल को मिक्स करके एक अलॉय बनता है, ठीक है। और इन तीनों मेटल को किस वॉल्यूम में वो मिक्स कर रहा है ये तक दे दिया three is to four is to seven. Now अब आगे आपको बोला है the weight of same volume of the metal A B C are in the ratio five is to two is to six. Guys अगर मैं मान लूं ए का जो वॉल्यूम है वो तीन ही ले लेते हैं हम, बी का वॉल्यूम फोर मीटर क्यूब, सी का वॉल्यूम सेवन मीटर क्यूब। ये मीटर क्यूब वॉल्यूम का जनरली यूनिट होता है, मीटर क्यूब, सेंटीमीटर क्यूब, है ना। तो खैर ठीक है, मैं यूनिट से मतलब नहीं, तो मैं इस Ratio से मान लेता हूं कि ए का वॉल्यूम थ्री है, बी का फोर है, सी का सेवन है। आप three x, four x, seven x भी ले सकते हो, ठीक है। अगर आपको लेना है three x, four x, seven x वो भी चलेगा, ठीक है। चलो तो मैंने मान लिया three four seven. Weight of the same volume, इस वर्ड पे फोकस करो गाइस, सेम वॉल्यूम है ना, मतलब ए का, बी का, सी का अगर मैं सेम वॉल्यूम का टुकड़ा लूं, यानी जितने वॉल्यूम का ए ले रहा हूं उतने वॉल्यूम का बी, उतने वॉल्यूम का सी। अगर एक मीटर क्यूब का ए ले रहा हूं तो एक मीटर क्यूब का बी और एक मीटर क्यूब का सी, इन तीनों के सेम वॉल्यूम का वेट पता है किस Ratio में, five is to two is to six. मतलब अगर मैं बोल दूं कि वेट पर मीटर क्यूब, ये जस्ट मैंने अपने मन से मीटर क्यूब ले लिया कि हम जो तीन अलॉय को मिक्स करते हुए एक सॉरी तीन मेटल को मिक्स करते हुए एक अलॉय बना रहे हैं, उसका volume three is to four is to seven के Ratio में, तो मैंने मान लिया ए का वॉल्यूम थ्री मीटर क्यूब, बी का फोर एंड सी का सेवन मीटर क्यूब। अब जब इन ए बी सी का सेम वॉल्यूम का मैं मटेरियल लूँ, सेम वॉल्यूम का मेटल लूँ, तो उसका वेट किस Ratio में होता है, five is to two is to six. तो वेट पर मीटर क्यूब देखो, वेट पर मीटर क्यूब ए का होता है फाइव के जी, के जी में ले रहा हूँ अपने मन से, बी का टू के जी एंड सी का सिक्स के जी, ठीक है। तो मतलब ए का एक मीटर क्यूब का अगर मैं पीस लूँ ना, एक मीटर क्यूब का पीस उठाऊं, मेटल उठाऊं, तो फाइव के जी उसका वेट होता है। वही बी के एक मीटर क्यूब का देखो सेम वॉल्यूम बोला है तो मीटर इसलिए वॉल्यूम सेम रखा है, per metre cube, per metre cube, per metre cube, लेकिन वेट अलग अलग है। ए के लिए फाइव के जी, बी के लिए टू एंड सी के लिए सिक्स के जी पर मीटर क्यूब। लेकिन जो अलॉय हम बना रहे हैं गाइज उसमें एक्चुअल कितना वॉल्यूम यूज कर रहे हैं, जो अलॉय हम बना रहे हैं ए का हम थ्री मीटर क्यूब यूज कर रहे हैं, तो ए के एक मीटर क्यूब का अगर फाइव के जी तो थ्री का कितना आएगा, three into five fifteen K G.
एक मीटर क्यूब का फाइव, तो थ्री का कितना आएगा, एक मीटर क्यूब है ना फाइव, तो थ्री का फाइव इंटू थ्री फिफ्टीन। बी का क्या हो जाएगा, एक मीटर क्यूब का टू, तो फोर का कितना, एट के जी। एंड गाइज सी के एक मीटर क्यूब का सिक्स है तो सेवन का कितना, फोर्टी टू के जी। अब मुझे बताओ यहां तक जो भी मैंने किया क्या था, अजम्पशन की दुनिया। हाँ, लेकिन अजम्पशन ऐसा नहीं कि अपने मन से मन गढ़त कुछ भी ले लिया। जो भी अजम्पशन मैंने किया है मैंने उसके Ratio को रिस्पेक्ट देते हुए किया है। वॉल्यूम भी मैंने किस Ratio में लिया है, उसी में जो इस Ratio को सेटिस्फाई करे। वेट भी मैंने क्या माना है, वही जो इस Ratio को सेटिस्फाई करे। तो कहानी अब तक समझ गए हो गाइस आप। cat 21 का क्वेश्चन इसलिए अच्छी से समझो, वापस बता रहा हूँ। एक अलॉय है जो एबीसी को मिक्स करके बनता है, लेकिन एबीसी अलग अलग वॉल्यूम में मिक्स करके बनता है, और जिस वॉल्यूम में हम एबीसी को मिक्स कर रहे हैं वो Ratio है ये। तो मैंने अपने मन से एबीसी का volume three metre cube, two four metre cube और सेवन मीटर क्यूब मान लिया, जिसको मिक्स, जिसको हम मिक्स करके अलॉय बना रहे हैं। अगर नाउ यहाँ तक ठीक है। अब उसके बाद उसने सेकंड इंफॉर्मेशन दी है कि सेम वॉल्यूम के मेटल अगर मैं ले लूँ एबीसी सेम वॉल्यूम के, तो उनका वेट का Ratio है five is to two is to six. तो मैंने मान लिया वो same volume metre cube पर मीटर क्यूब। तो वेट भी क्या हो गया इस Ratio को सेटिस्फाई करते हुए, ए का पर मीटर क्यूब वेट हो गया फाइव के जी, बी का टू के जी, सी का सिक्स के जी, लेकिन पर मीटर क्यूब। तो गाइस अगर ए बी सी का मेरे को पर मीटर क्यूब वेट पता है, मैं जो Ratio में ए बी सी को मिक्स कर रहा हूँ वो वॉल्यूम पता है, तो मैं टोटल वेट निकाल सकता हूँ। ए का कितना हुआ, एक मीटर क्यूब के लिए five into three metre cube fifteen K G, B का एक मीटर क्यूब के लिए two K G into four metre cube eight K G, और सी का सेम सिक्स एक मीटर क्यूब के लिए तो सेवन के लिए फोर्टी टू। ये हुआ एज पर माय अजम्पशन। अब देखो क्वेश्चन का सबसे शानदार hint, in 130 kg of the alloy the weight in kg of the metal C. Guys मेरे हिसाब से टोटल जो अलॉय है वो कैसे बन रहा है, एबीसी को मिक्स करके, है ना। अलॉय तो क्या बन रहा है, इन तीनों को मिक्स करके। तो इन तीनों का वेट कितना हुआ, इन तीनों का वेट हुआ 65 केजी, है ना। 15 प्लस 8 प्लस 42 65 केजी। तो यार मेरे हिसाब से जो 65 केजी वेट होना चाहिए, क्योंकि ये तो मेरा अजम्पशन है ना, तो मेरे हिसाब से total weight of the alloy 65 KG हो रहा है, लेकिन क्वेश्चन ने देखो क्या बोला है, 130 केजी ऑफ अलॉय। तो मेरे हिसाब से जो 65 है वो क्वेश्चन के हिसाब से अगर 130 है तो वेट ऑफ मेटल सी पूछा है सिर्फ, तो मेटल सी का वेट मेरे हिसाब से जो 42 है वो क्वेश्चन के हिसाब से कितना, ये इतना तो वो कितना, यूनिटरी मेथड बोलते हैं इसको, जो अगेन quant की जान है, ऑलमोस्ट हर टॉपिक में कहीं ना कहीं काम आएगी।
तो एज पर माय अजम्पशन मैंने ये मान लिया तीनों मेटल का वॉल्यूम, ये मान लिया पर मीटर क्यूब वेट, तो मेरे हिसाब से जो अलॉय तीनों को मिक्स करके बन रहा है इनका टोटल वेट ये बना उनके वॉल्यूम के हिसाब से, जो कि टोटल 65 केजी हुआ। बट मेरे हिसाब से 65 क्वेश्चन ने कितना दिया है, 130 KG weight of the alloy. तो 65 अगर 130 है तो weight of metal C 42 actual में कितना, आंखें बंद करके आंसर गाइस, अगर ये 65 का डबल है तो ये 42 का डबल ले लो, 84 इज द आंसर। आंसर आया 84, समझ रहे हो? हालांकि ये क्वेश्चन जब भी ये इतना वो इतना आता है तो आप क्या करते हो, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन, और इसी को तो प्रपोर्शन बोलते हैं ना। आ गया प्रपोर्शन पिक्चर में, क्रॉस मल्टीप्लीकेशन यानी प्रपोर्शन, यानी ये आपने कुछ नया नहीं किया है, प्रपोर्शन ही है ये। 65 into x, sixty five x is equal to one thirty into forty two, तो 65 यहाँ से उठ के इधर डिवाइड कर लेगा, है ना, तो two into forty two eighty four, ये आ गया वेट जो हमने माना था actual weight of C 84 KG. But अगर आपका इतना शानदार पैटर्न बन रहा है गाइस, अगर आपका इतना मस्त पैटर्न बन रहा है कि ये 65 का एग्जैक्ट डबल 130 है, तो यस ये 42 का एग्जैक्ट डबल ले लो, 84 इज द आंसर। क्या 21 का क्वेश्चन कहीं पर भी कोई एडवांस था, अगर बेसिक क्लियर है तो Ratio दिया था, अजम्पशन अप्रोच जिसके बारे में मैंने आपको सिखाया उसको यूज किया, एंड प्रोपोर्शन लास्ट में आंसर दे गया। क्या है यार, समझ रहे हो? दैट्स इट। वेट हमें वॉल्यूम के हिसाब से पहले वॉल्यूम मान लिया, वेट दिया था वो भी सेम वॉल्यूम बोला था क्लियर, तो हमने पर मीटर क्यूब ये वॉल्यूम मान लिया, वेट मान लिया, तो दिए हुए मीटर क्यूब पे वेट अप्लाई किया, हमें total weight A B C का मिला, total weight of the alloy मिला जो 130 है, तो सिर्फ सी का 42 कितना, अगर ए पूछा होता तो 15 is equal to double 30, 8 is equal to double 16। Clear है? यस। तो ratio of number of run scored by the cricketer, अब देखो इतने बड़े क्वेश्चन लेकिन कितने आसानी से आप कर सकते हो, ध्यान देना। Ratio of number of runs scored by the cricketer in domestic and international matches last year was two is to one. तो गाइस ये जो भी आपको हिसाब दिया है ये लास्ट ईयर का दिया है कि डोमेस्टिक और इंटरनेशनल में, डोमेस्टिक और इंटरनेशनल में उसने जो रन स्कोर किए वो किस Ratio में किए, टू इज टू वन। ठीक है, the ratio of number of run scored by the cricketer in domestic and international matches last year two is to one है। तो गाइज अगर मैं मान लूं डोमेस्टिक में अगर वो 200 करेगा तो इंटरनेशनल में कितना करेगा, 100, क्योंकि हमें इस Ratio को रिस्पेक्ट देनी है ना। तो यस डोमेस्टिक का मान लो 200, इंटरनेशनल का हो गया 100। ये हुआ लास्ट ईयर की बात। अब देखो दिस ईयर, अब बात आया actual present this year. This year the performance in domestic improved in the ratio one is to two. इसका मतलब क्या हुआ ये इंटरप्रिटेशन बहुत इंपॉर्टेंट होता है गाइस। इस साल डोमेस्टिक का परफॉर्मेंस वन इज टू टू से इंप्रूव हुआ, मतलब क्या, अगर वो पहले यानी लास्ट ईयर में वन रन बनाता था डोमेस्टिक में तो अब दो रन बना रहा है, टू रन। तो यार डोमेस्टिक का परफॉर्मेंस क्या हुआ, अगर वो पहले एक रन बनाता था तो अब दो बना रहा है। तो गाइज हमारे पास तो एक्चुअल अजम्पशन है ना, हमारे हिसाब से वो पहले कितना बनाता था 200, तो अब कितना बनाएगा, देखो एक का दो यानी डबल हो गया ना, तो 200 का 400। तो इस साल वो डोमेस्टिक में कितने बना रहा है, 400 इस साल, दिस ईयर, क्योंकि इस बार परफॉर्मेंस इंप्रूव हुआ है in the ratio one is to two, यानी एक रन बनाता था अगर लास्ट ईयर तो अब दो बना रहा है। तो लास्ट ईयर कितने बना रहा था, हमने इस Ratio को सेटिस्फाई करते हुए डोमेस्टिक का 200, इंटरनेशनल का 100 मान लिया, तो 200 बनाने वाला अब कितना बना रहा है इस साल, 400 डोमेस्टिक में। गाइज इंटरनेशनल वन में भी इंप्रूव हुआ है in the ratio two is to three, यानी इंटरनेशनल दिस ईयर जो पिछले साल दो बनाता था अब वो तीन बना रहा है। तो पिछले साल वो इंटरनेशनल में एक्चुअल हमारे हिसाब से कितना बनाया था 100, तो अब कितना बनाएगा, again cross multiplication, two x is three hundred, two into x, three into hundred, तो एक्स कितना हुआ 150। तो मतलब गाइज इंटरनेशनल में वो इस साल कितने बना रहा है 150। तो डोमेस्टिक में 400 इस साल, इंटरनेशनल में 150, तो टोटल स्कोर कितना हुआ उसका दिस ईयर, उसका टोटल स्कोर हुआ 400 और 150, 550। ये हमारे हिसाब से एज पर अवर अजम्पशन। लेकिन अब देखो क्वेश्चन की सबसे शानदार hint, if the total score this year, इसी साल का है ना, this year in domestic and international matches was two two double zero, दो हजार दो सौ रन दोनों मिलाकर इस साल, हमारे हिसाब से दोनों मिलाकर कितना था 550, जो क्वेश्चन के हिसाब से कितना है 2200, ये इतना तो वो कितना है ना, यूनिटरी मेथड अभी मैंने बताया था। तो एज पर अवर अजम्पशन दोनों मिलाकर उसका 550 स्कोर होता है, जो क्वेश्चन के हिसाब से 2200 के बराबर है। तो how many run did he score in the international match last year, तो लास्ट ईयर इंटरनेशनल में हमारे हिसाब से कितना था 100, जो एक्चुअल में कितना, खत्म। अगेन क्रॉस मल्टीप्लीकेशन, या फिर आप बोल सकते हो कि ये 550 का एग्जैक्ट कितना टाइम है, 4 गुना, 550 का एग्जैक्ट 4 टाइम्स होता है 2200, तो 100 का भी एग्जैक्ट 4 टाइम्स ले लो यार, 400 इज द आंसर, फिनिश। खेल सकते हो यार आप नंबर से, Ratio से, परसेंट से, पता है खेल सकते हो अगर सही कंसेप्ट से पकड़ो तो। एक बार वापस सुनना गाइस, बहुत इजी क्वेश्चन था। क्वेश्चन बोल रहा था कि इस बार डोमेस्टिक और इंटरनेशनल का जो स्कोर है लास्ट ईयर का है ना, लास्ट ईयर डोमेस्टिक और इंटरनेशनल का स्कोर टू इज टू वन था, तो मैंने डोमेस्टिक का मान लिया मन ही मन 200, इंटरनेशनल का मान लिया 100। अब क्वेश्चन बोल रहा है इस साल डोमेस्टिक और इंटरनेशनल दोनों में परफॉर्मेंस इंप्रूव हुआ है, तो डोमेस्टिक में कैसे इंप्रूव हुआ है वन इज टू टू, इसका मतलब समझो कि जो एक रन वो लास्ट ईयर बनाता था डोमेस्टिक में, अब वो दो बना रहा है, यानी डबल परफॉर्मेंस इंप्रूव है डोमेस्टिक में। तो हमारे हिसाब से डोमेस्टिक में लास्ट ईयर उसने 200 बनाया था, तो इस साल कितना बनाएगा, 400, ठीक है। और नाउ इंटरनेशनल, इंटरनेशनल में इंप्रूव हो रहा है इन द ratio two is to three, यानी वो पिछले साल अगर दो बनाता था तो अभी थ्री बना रहा है, यानी डेढ़ गुना, 1.5 टाइम्स, क्योंकि टू का 1.5 टाइम्स कितना होता है, जैसे ये, ये वन का डबल है, ये टू का 1.5 टाइम्स है। तो इंटरनेशनल में वो पिछले साल हमारे हिसाब से कितना बनाया था, 100, तो इस साल कितना बनाएगा, 100 का 1.5 टाइम्स 150। तो गाइस मेरे हिसाब से इस साल डोमेस्टिक और इंटरनेशनल मिला के उसने टोटल कितना स्कोर कर लिया, 550, 400, 150, है ना। But 550 guys as per my assumption जो क्वेश्चन के हिसाब से कितना है, 2200 दिस ईयर दोनों को मिलाकर। तो 550 अगर 2200 है तो क्वेश्चन बोल रहा है इंटरनेशनल का लास्ट ईयर का उसका स्कोर कितना, लास्ट ईयर का इंटरनेशनल कितना है हमारे हिसाब से एज पर अवर अजम्पशन 100, तो वो एक्चुअल में कितना, तो देखो ये 550 का 4 टाइम्स तो 100 का 4 टाइम्स 400। प्रैक्टिस के साथ सब चीजें होंगी गाइस, बेसिक इंपॉर्टेंट है, लेकिन मैंने कहा आपको अपनी प्रैक्टिस इंपॉर्टेंट है। ताली दोनों हाथ से बजेगी और जोरदार बजेगी। Come on. In a race of 600 metre Ajay beats Vijay by races के क्वेश्चन, इस पूरे टॉपिक ऐसे ऐसे क्वेश्चन को पता है क्या बोला जाता है, रेसेस टॉपिक का ही नाम है, लेकिन ये भी देखो आप ratio से कर पा रहे हो, इसलिए मैंने कहा ratio परसेंट बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान देना। In a race of 600 metre Ajay beats Vijay by 60 metre, इसका मतलब देखो अजय विजय में 600 मीटर की रेस हुई और अजय ने विजय को 60 मीटर से हरा दिया, मतलब क्या, अजय जीत गया, यानी अजय ने पूरा 600 मीटर दौड़ा होगा, लेकिन विजय 60 मीटर से हार गया ना, इसका मतलब वो 60 मीटर पीछे ही रह गया। जब अजय रेस को कंप्लीट कर देता है, विजय 60 मीटर पीछे रह गया, इसका मतलब उसने 540 ही कवर किया। मतलब मैं बोल सकता हूं कि जब अजय 600 मीटर दौड़ता है तो विजय कितना दौड़ता है, सिर्फ 540। On your mark get set go, दोनों ने दौड़ना स्टार्ट किया, अजय ने 600 कंप्लीट किया, जीत गया, लेकिन तब तक विजय 60 मीटर पीछे था, इसलिए वो 60 मीटर से क्या हुआ, बीट, हार गया। इसका मतलब वो कितने से हारा छोड़ो, उसने कितना कंप्लीट किया होगा, 540 ही कंप्लीट किया होगा। तो अजय और विजय का देखो 0 0 कटा, ratio आपको मिल गया ten is to nine, sixty और 54 को 6 से डिवाइड कर दिया, ten is to nine. Now and in the race of 500 metre, अगली रेस है 500 मीटर की, विजय बीट्स अंजन, इस बार अंजन है, हाँ? विजय और अंजन में 500 मीटर की रेस हुई है, पहले कौन था, अजय और विजय, अब विजय और अंजन, 500 मीटर की रेस इस बार विजय जीता है और कितने से, 25 मीटर से उसने अंजन को हराया है। इसका मतलब इस बार विजय पूरे 500 मीटर कवर करता है, बट अंजन कितना कर पाता है, 475, 25 से हार गया। तो गाइस अगेन अगर मैं इसको सिंप्लीफाई करूँ तो ट्वेंटी इज टू नाइनटीन।
25 25 से डिवाइड किया, twenty to nineteen. गाइस देखो रेसेस का क्वेश्चन, लेकिन वही हो गया A is to B, B is to C वाला केस। तो तीनों को मैं कॉमन प्लेटफॉर्म पे लाऊं, दो तीनों में कॉमन कौन है? विजय। यहाँ है ten, Ajay is to Vijay ten is to nine, now Vijay is to Anjan. अब आपको मालूम है करना क्या है, शुरू करो। यहाँ नाइन, यहाँ ट्वेंटी, तो ये क्या हुआ मल्टीप्लिकेशन दो सौ, ये वन एटी और ये वन सेवेंटी वन। मतलब गाइस जब अजय टू हंड्रेड दौड़ता है तो अंजन कितना दौड़ पाता है? वन सेवेंटी वन। यानी आप बोल सकते हो कि दो सौ मीटर की रेस में अजय, देखो इतना तो पक्का तीनों में सबसे तेज अजय है, क्योंकि अजय विजय को हराता है, विजय अंजन को हराता है, तो सबसे तेज अजय है। तो 200 मीटर की रेस में अगर अजय 200 कवर कर रहा है तो अंजन कितना, अब ये तीनों एक प्लेटफॉर्म पे आ गए ना। और आखिरी क्वेश्चन देखो, उसने अजय और अंजन का पूछा है, by how many metre will Ajay beat Anjan in 400 metre का रेस। तो गाइस जैसे अजय विजय में एक रेस हुई, विजय अंजन में एक रेस हुई, उसी तरह अगर अजय और अंजन में 400 मीटर का रेस हो तो अजय अंजन को कितने मीटर से हराएगा? पक्का हराएगा ही, लेकिन कितने से? तो ये Ratio देखो हमें क्या बोलता है कि जब अजय 200 मीटर दौड़ता है तो अंजन कितना दौड़ पाता है? सिर्फ 171। यानी 200 के रेस में, 200 मीटर की अगर रेस है तो उसने अंजन को कितने से हरा दिया? उसने अंजन को हरा दिया 29 मीटर से। अगर 200 की रेस है तो 29 मीटर से हरा रहा है, तो क्वेश्चन बोल रहा है 400 की रेस में कितना, तो यार ये इसका डबल हुआ तो इसका डबल ले लो 58, 58। क्रॉस मल्टीप्लिकेशन की भी जरूरत नहीं है, पैटर्न को फॉलो करो यार, पैटर्न को फॉलो करो। यहाँ 200 का डबल हो रहा है, यहाँ 29 का डबल। कभी कभार ऐसा पैटर्न बनता है तो ऐसे अप्लाई करो, कभी अगर ऐसा पैटर्न बन रहा है तो वैसे अप्लाई करो, या फिर क्रॉस मल्टीप्लिकेशन तो है ही, बट टाइम बचाओ। तो ये Ratio में क्लियर बोल रहा है 200 की रेस में अजय 200 कर रहा है, ये 171 यानी 29 से हार गया, तो 400 में कितना? 58। Finish. Come on guys, so simple, हलवा चमका क्या। Now what will be the ratio of petrol and kerosene in the final solution formed by mixing petrol and kerosene that are present in the three vessel? तीन वेसल है गाइस, तीन वेसल है, तीनों में क्या है? Petrol kerosene, petrol kerosene, petrol kerosene. Three vessels of equal capacity. अच्छा ये तीनों वेसल की कैपेसिटी भी इक्वल है, ठीक है। तो तीन वेसल जिनकी कैपेसिटी क्वेश्चन ने बहुत बेस्ट हिंट दे दी, इक्वल है, जिसमें तीनों में पेट्रोल और केरोसिन है, इन द Ratio ये दे, मतलब रिस्पेक्टिवली, यानी फर्स्ट का फोर इज टू वन, सेकंड का फाइव इज टू टू और सेकंड थर्ड में सिक्स इज टू वन।
क्वेश्चन समझ में आया गाइस? क्वेश्चन बोल रहा है कि तीन छोटी छोटी वेसल है बट इक्वल कैपेसिटी की, तीनों की टोटल कैपेसिटी इक्वल है, तीनों में पेट्रोल केरोसिन है, हाँ, लेकिन अलग अलग रेशो में। तो एक फाइनल सॉल्यूशन उसको बनाना है जिसमें उसको ये तीनों डाल देना एक साथ में, मतलब ये तीन छोटे छोटे वेसल एक बड़े से वेसल में डालकर जो एक फाइनल सॉल्यूशन बनेगा उसमें पेट्रोल केरोसिन का कितना क्वांटिटी। भाई सिंपल है, देख लो, अगर मैं इसको फाइव मान लूँ, फाइव मान लूँ क्या टोटल देख लो, फाइव सेवन टोटल ले रहा हूँ मैं रेशो का टोटल, क्योंकि क्वेश्चन ने बोला है तीनों वेसल का कैपेसिटी इक्वल है, लेकिन कितना कितना ये तो बोला ही नहीं। गाइस ऐसे केस में आप कैपेसिटी कुछ भी एज्यूम कर लो, अगेन अजम्पशन अप्रोच, लेकिन अगेन आपका काम आसान करने के लिए एक हिंट दे रहा हूं, ऐसी वैल्यू एज्यूम करो जिस फाइव सेवन का मल्टीपल हो, जो फाइव सेवन का मल्टीपल हो। रेशो का टोटल जो होता है ना गाइस, अब रेशो का टोटल क्या है, फाइव एंड सेवन, दो बार सेवन है, तो फाइव और सेवन का मल्टीपल क्या है, thirty five, seventy, one forty, two ten, कुछ भी ले लो आप, सेवेंटी लो, कोई और टू टेन लेगा, कोई और थर्टी फाइव लेगा, फिर भी फाइनल आंसर सबका सेम आएगा, है ना। लेने के लिए तो हंड्रेड भी ले सकते हो, लेकिन फिर डेसिमल में आएगा, फिर उसको सिंप्लीफाई करोगे, फिर भी फाइनल आंसर सेम आएगा, लेकिन बहुत काम बढ़ेगा। तो सबसे बेस्ट क्या किया आपने, मैं मान लेता हूँ फाइव सेवन का मल्टीपल थर्टी फाइव लीटर, और अगर एक का थर्टी फाइव ले रहा हूँ तो सबका थर्टी फाइव, क्योंकि कैपेसिटी क्या है, इक्वल है। तो गाइज अब पेट्रोल कितना, और अब आपको Ratio अप्लाई करना आता है, पेट्रोल केरोसिन का ratio four is to one है थर्टी फाइव लीटर मिक्सचर में, तो पेट्रोल कितना फोर, जिसका निकालना है वो न्यूमरेटर में अपॉन फाइव इंटू थर्टी फाइव, तो ये कितना हुआ गाइज सेवन इंटू फोर ट्वेंटी एट। तो थर्टी फाइव में अगर ट्वेंटी एट पेट्रोल है तो केरोसिन कितना हो जाएगा सेवन। आप चाहे तो one by five into thirty five भी कर सकते हो या कॉमन सेंस, थर्टी फाइव में ट्वेंटी एट पेट्रोल है तो केरोसिन कितना सेवन। यहाँ देख लो five by seven into thirty five, अब अगर हमें पेट्रोल निकालना है तो five upon total seven into thirty five, ये कितना हो गया पच्चीस, तो पैंतीस में से पच्चीस पेट्रोल है, केरोसिन कितना दस। और ये कैलकुलेशन की जरूरत नहीं पड़नी चाहिए, तो आपकी अंडरस्टैंडिंग बेसिक है इसलिए बता रहा हूँ, ठीक है। ये आपको मन में ओरली हो जाना चाहिए। पेट्रोल कितना सिक्स, सेवन टोटल है थर्टी फाइव, तो ये कितना हुआ थर्टी, सिक्स इंटू फाइव थर्टी। तो भाई अगर पेट्रोल थर्टी है पूरे पैंतीस में तो केरोसिन कितना पाँच हो गया। तो एक बड़ा सॉल्यूशन बन रहा है जिसमें हम तीनों, what will be the ratio of petrol and kerosene, petrol kerosene का Ratio निकालना है in the final solution form by mixing this three vessels का सॉल्यूशन। तो गाइस अगर ये तीनों का सॉल्यूशन मैं इसमें डाल दूं तो पेट्रोल कितना आएगा, पेट्रोल आएगा पहले से ट्वेंटी एट, देख लो।
पहले से 28 आएगा, दूसरे से 25, तीसरे से 30, यानी ये हो गया टोटल 83। एंड केरोसिन कितना आएगा, फर्स्ट से 7, फिर 10 एंड थर्ड से 5, ये हो गया 22। तो गाइज इस फाइनल सॉल्यूशन में पेट्रोल और केरोसिन का Ratio क्या बना, 83:22। यही तो पूछा था यार, यही तो पूछा था, खेल खत्म। एंड गाइज ये देखते हैं हम आज के सेशन का लास्ट क्वेश्चन। लेकिन ये भले ही सेशन का लास्ट क्वेश्चन है, लेकिन बीच में मैंने आपको होमवर्क दिया था वो आपको करना है। And DPP, yes guys, DPP with solution आपके सामने आपको दिया गया है अपने ऐप पर, पीडब्ल्यू के ऐप पर। डेफिनेटली आपने जहाँ फाउंडेशन बैच के लिए एनरोल किया है वहीं पर आपको मिल जाएगा, सॉल्व करना गाइस। लेकिन मैं पहले आपको सजेशन क्या करूँगा, एक अगर सिस्टमेटिक स्टडी करनी है तो पहले तो ये सारे क्वेश्चन बिना देखे, जिन जिन स्टूडेंट ने मैंने समझाने के बाद किया है उन्होंने ये सारे क्वेश्चन, ये सेशन के नोट्स भी आपको मिल जाएंगे, तो ये बिना देखे पहले ट्राई करो। कहाँ अटक रहे हो तो वीडियो देख लो, लेकिन नहीं अगर आपको हो रहा है तो बिना देखे तब तक ट्राई करो और उसके बाद डीपीपी पे आना। डीपीपी पर भी आपको सॉल्यूशन दिए जाएंगे, तो कोई अगर कोई क्वेश्चन नहीं बन रहा है तो सॉल्यूशन देख लेना, ठीक है। जब तक हो रहा है खुद से करो, नहीं बन रहा है तो सॉल्यूशन देख लेना। इनिशियली 2 बार देखना पड़ेगा, 10 बार देखना पड़ेगा, लेकिन जैसे जैसे आप प्रैक्टिस में आओगे, एक अपना थॉट प्रोसेस आपका डेवलप होगा, तो 100% जो आप अभी आपको 10 बार वीडियो देखना पड़ रहा है, 10 बार सॉल्यूशन देखना पड़ रहा है, वो आपका 8 होगा, 7 होगा, 6 होगा। लेकिन यस, मैं अभी भी आपको सजेस्ट करूंगा कि डीपीपी पक्का करो, 100% करो, लेकिन पहले यही सारे सेशन नोट्स के क्वेश्चन बिना देखे एक बार करना है, फिर डीपीपी। ठीक है गाइस, चलो आ जाओ। Now Mayank, Mirza, Little and Jaspal bought a motor bike for dollar sixty. चारों ने मिलकर कंट्री में एक बाइक ली साठ डॉलर की। Mayank paid one half, one half मतलब क्या, आधा, of the sum of amount paid by other boys. मतलब गाइस देखो, मयंक है, मयंक को हम ए में बोलते, मिर्जा है, लिटल है एंड जसपाल है। तो मयंक अकेला कितना पे करता है, मयंक पे करता है one half of the sum of, यार ये लैंग्वेज को एक बार इंटरप्रिट करना सीख गया ना, खत्म। मयंक पे कर रहा है one half of the sum paid by other boys. Other boys मतलब मयंक छोड़कर बाकी जो बचे, इन्होंने जितना पे किया है उससे हाफ मयंक पे कर रहा है। मतलब इन तीनों को मैं अदर बोल दूं। पहले कंडीशन में मिर्जा, लिटल और जसपाल कौन हुए अदर, और इन्होंने जितना पे किया, मैं मान लूं टू रुपीज पे किया होगा, तो मयंक ने कितना पे किया होगा, वन, है ना। मतलब हमें मिला यार Ratio, अगेन उसने हमें सेंटेंस में दिया था, हमने उसको Ratio में निकाल दिया।
मयंक कितना पे कर रहा है? One half of the amount paid by other. Other यानी ये तीनों मिलाकर जितना पे कर रहे हैं उसका आधा, तो मैंने दो मान लिया तो ये वन हुआ, ठीक है। और गाइज मयंक और ये अदर मिला के कितना है? सिक्सटी है ना। मयंक और ये अदर मिला के कितना है? सिक्सटी, मतलब इससे मुझे मयंक मिल जाएगा गाइज। मयंक कितना आएगा? मयंक आ जाएगा one upon total of the ratio three, क्योंकि यार मयंक और ये अदर मिला के सिक्सटी डॉलर है, तो ये Ratio का टोटल जो भी है, मयंक जो भी है, अदर्स जो भी है, ये मिला के साठ आएगा ना पक्का, क्योंकि अदर्स में ये तीनों आ गए और ये मयंक, यानी जो भी है ये हम साठ पे अप्लाई कर सकते हैं। तो मयंक कितना आया? वन थर्ड ऑफ सिक्सटी, मतलब कितना गाइस? ट्वेंटी डॉलर। तो मयंक का कंट्रीब्यूशन तो मिल गया ट्वेंटी। आगे पढ़ो, Mirza paid one third of the sum of amount paid by other boys. अब बारी है मिर्जा की। मिर्जा कितना पे कर रहा है? अदर। अब यहाँ पे अदर कौन आएगा? यहाँ पे अदर्स कौन आएगा? मयंक, लिटल एंड जसपाल, तीनों मिलाकर। तो गाइस मिर्जा अकेला पे कर रहा है वन थर्ड, अगर ये तीनों तीन रुपया पे कर रहा है तो उसका वन थर्ड कितना हुआ? वन, इसलिए यहाँ तीन लिया, उसका वन थर्ड वन। इस Ratio में पे कर रहे हैं मिर्जा एंड अदर। लेकिन अगेन मिर्जा और ये तीनों मिला के टोटल चार हुए और चारों का कंट्रीब्यूशन कितना है मिलाकर सिक्सटी, तो इससे मैं मिर्जा निकाल लूँ one upon total of the ratio four into sixty. ये ओरली होता है, ये मैं देख कर क्लियर हो रहा है कि वन थर्ड अगर one is to three apply करना है सिक्सटी पे तो वन कितना आ जाएगा? Fifteen. One is to two apply करना है सिक्सटी पे वन कितना आ जाएगा? ट्वेंटी। आपके अंडरस्टैंडिंग के लिए कैलकुलेशन बता रहा हूँ, एग्जाम में जरूरत नहीं पड़नी चाहिए। नाउ मिर्जा हो गया, नाउ आगे कौन है? Little paid one fourth of the sum. Little कितना पे कर रहा है? One fourth of the sum of amount paid by other boys. तो अगर मैं लिटिल लूँगा इस अब, तो लिटिल कितना पे कर रहा है? अदर बॉयज यानी मयंक, मिर्जा और जसपाल जितना पे कर रहा है उसका वन फोर्थ, इसलिए मैंने क्या मान लिया? अदर का फोर, उसका वन फोर्थ हुआ वन, तो लिटिल कितना आ जाएगा अगेन, लेकिन लिटिल और ये तीनों मिलाकर अदर कितना हुआ? सिक्सटी, तो उससे लिटिल निकाल लो one upon total of the ratio five into sixty, तो ये फाइव ने सिक्सटी को डिवाइड कर दिया ट्वेल्व। गाइज हो गया, टोटल कंट्रीब्यूशन सिक्सटी है, उसमें से मयंक के मिल गए ट्वेंटी डॉलर, मिर्जा के मिल गए फिफ्टीन डॉलर, लिटिल के मिल गए ट्वेल्व डॉलर, तो twenty plus fifteen plus twelve forty seven का हिसाब तो हो गया। तो बचा हुआ कौन पे करेगा? जसपाल। क्वेश्चन ने यही तो पूछा है, how much did Jaspal have to pay? Thirteen, sorry forty seven minus किया सिक्सटीन में से, sixty minus forty seven thirteen is the answer. हमका क्या गाइस क्लियर है?
तो ऐसे क्वेश्चन भी आप एक simple thought process, basic concept और बैकग्राउंड जो फाउंडेशन चाहिए, जो मैंने कहा कैलकुलेशन का, table, square square root, cube cube root, इससे आराम से कर सकते। तो फाउंडेशन हम बनाएंगे, कंसेप्ट बिल्डिंग हम करेंगे, लेकिन जो बेसिक नीड है, खाना मतलब रोटी कपड़ा मकान जो मैंने कहा, वो आपको करना है। फिर सेशन होने के बाद पूरा नोट्स एक बार अपने दम पे ट्राई करना है, डीपीपी देखना है, ये चीज़ें आपको करनी है, ठीक है। तो यस, एक बार वापस बता दूं तो मयंक और अदर का Ratio बाकियों से हाफ यानी वन इस टू टू, मिर्जा और अदर्स का Ratio बाकियों से वन थर्ड यानी वन इस टू थ्री, और लिटल और अदर्स का Ratio बाकियों से वन फोर्थ यानी वन इस टू फोर। तो बस बाकी, लेकिन ये सब मिला के, ये सब मिला के, ये सब मिला के कितना है सिक्सटी। तो उससे हमें मयंक, मिर्जा और लिटर मिला, माइनस कर दिया ऐड करके, तो जो बचा है वो जसपाल का, चार ही तो लोग थे, तो जसपाल का मिल गया गाइस थर्टीन। डन, क्लियर है। तो यस, बने रहो गाइज, ऐसे ही शानदार शानदार बढ़िया सेशन आएंगे आपके लिए, और डेफिनेटली इंटरेस्ट, कॉन्फिडेंस और एक जो आपका लक्ष्य टारगेट है ना, वहां तक लेकर जाएंगे आप। बस बने रहो हमारी इस ब्यूटीफुल टीम के साथ। Thank you so much guys, bye bye, good day, take care.